तो krishna कथा देश के सभी भक्तों को मेरा कोटि कोटि दंडवत प्रणाम। वांछा कल्पतरुभयश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्री श्री राधा दामोदर भगवान की जय, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी की जय, सीताराम लक्ष्मण हनुमान की जय, गौर निताई की जय, तुलसी महारानी की जय, गिरिराज गोवर्धन की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। iskcon वर्तमान गुरुवृंद की जय, हिज होलीनेस जयपताका स्वामी गुरु महाराज की जय। हरे krishna. सो, um, <clears throat> सो कार्तिक महीना चल रहा है और um, कार्तिक महीने में विशेष करके हम um, यहाँ पे तो फ़िलहाल सुबह और शाम uh, दामोदराष्टकम के साथ साथ uh, श्रीमद् भागवतम में से गजेंद्र स्तुति और um, शिक्षाष्टकम और uh, भगवत गीता से बारहवां अध्याय जो है भगवत गीता का भक्ति योग और Gopi Geet का पारायण हम जो कर रहे हैं, पाठ सस्वर पाठ करते हैं सुबह शाम। और अभी हाल ही में बांग्लादेश के भक्तों को भी मैं Gopi Geet पे सेमिनार दे चुकी हूँ, तो मुझे लगा आज जो है hindi सुनने वाले भक्तों के लिए भी मैं Gopi Geet पे जो है हम चर्चा करेंगे, क्योंकि कार्तिक महीने में जब सुबह शाम इसका गीत हो रहा है तो इसको वर्ड टू वर्ड समझेंगे तो गाने में भी भाव आएगा और यांत्रिक भाव से नहीं करते हुए इसका हम आनंद लेते हुए जो है इसका हम पाठ कर सकते हैं। तो Gopi Geet काफ़ी स्पेशल है। इनफैक्ट पद्म पुराण में कहा गया है कि श्रीमद् भागवतम और भगवान krishna के बीच में कोई अंतर नहीं है। भगवान का रूप, नाम, लीला वो सब कुछ एक ही है। भागवतम माने भगवान के विभिन्न अंगों का प्रतिनिधित्व करता है। पद्म पुराण में कहते हैं श्रीमद् भागवतम के प्रथम और द्वितीय स्कंद भगवान के श्री चरण है। भगवान के श्री चरण जो दोनों चरण है वो भागवत का प्रथम और द्वितीय स्कंद है। उसी तरह से भागवत का तृतीय और चतुर्थ स्कंद भगवान के जंगा है। पांचवा स्कंद जो है, पंचम स्कंद भगवान की नाभि है। षष्ठम स्कंद भगवान की छाती है। सप्तम और अष्टम स्कंद भगवान के दोनों हाथ है। नवम स्कंद भगवान का कंठ है। दसम स्कंद भगवान का श्री मुख है। और एकादश स्कंद जो है वो माथा है और द्वादश स्कंद जो है वो भगवान का सिर है। तो भगवान के तो सभी अंग बहुत ही सुंदर हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा आकर्षित करता है भक्तों को भगवान का श्रीमुख। तो आज जो भगवान का श्रीमुख जो है दसम स्कंद, उस पर हम चर्चा करेंगे। और भगवान के श्रीमुख में भी सबसे ज़्यादा सुंदर है उनकी हंसी। और भगवान की जो हंसी है वो है रस पंच अध्याय। तो दसम स्कंद है भगवान का चेहरा, जिसमें नब्बे अध्याय है और इस नब्बे अध्याय के बीच में है रस पंच अध्याय, माने उनतीसवा अध्याय से लेके तैतीसवा अध्याय ट्वेंटी नाइन टू थर्टी थ्री और आज हम उसके भी बीच वाला अध्याय, माने twenty nine to thirty three के बीच वाला थर्टी फ़र्स्ट अध्याय, इकतीसवा अध्याय पे चर्चा करेंगे। तो ये इकतीसवा अध्याय है क्या? अध्याय का नाम है Gopi Geet, गोपियों का विरह गीत। तो क्यों गाया था गोपियों ने विरह गीत, क्या हुआ था तब, उस पर थोड़ी सी संक्षेप में चर्चा करके हम आज के टॉपिक पे चले जाएंगे। तो हुआ क्या, तो जो उनतीसवा अध्याय है उसमें सुखदेव गोस्वामी बताते हैं कि बहुत सुंदर वातावरण है, शरद ऋतु है, वृंदावन में सब पौधों पे, वृक्षों पे फूल फल खिले हुए हैं और सारे जो जल उदाशय होते हैं, जो तालाब है सब जमुना के जल से भरे पड़े हुए हैं और पक्षी और जो पक्षियाँ हैं वे भी उस सुंदर वातावरण का आनंद लेते हुए शब्द कर रहे हैं, आवाज़ कर रहे हैं, गान कर रहे हैं, यहाँ वहाँ इस डाल से उस डाल आनंद विभोर होके उड़ रहे हैं। और जो हनी बीज जो कहते हैं मधुमक्खियाँ, वे भी फूलों के अमृत का पान करते हुए गुनगुना रहे हैं। और ये जो फूलों का सुगंध है उसको मंद पवन लेते हुए वृंदावन की हर जगह में घूम रहे हैं। और उस शरद ऋतु का एक दिन, शरद पूर्णिमा के दिन, जब चंद्रमा की पूर्ण रूप होता है और कांति बहुत सुंदर लगती है, उस एक रात को भगवान कृष्ण ठाकुर जी अपने प्रिय भक्त गोपियों को याद कर रहे थे। तो ठाकुर जी शरद पूर्णिमा के दिन वन के अंदर में एक कदम वृक्ष के नीचे बैठ के वंशी बजा रहे हैं।
और जिस तरह से हमारे सेल फ़ोन में अलग अलग ट्यून्स होते हैं, डायलर ट्यून्स और रिंग टोन्स होते हैं, उस तरह से भगवान की वंशी में भी अलग अलग ट्यून होते हैं। एक ट्यून बजाते हैं तो गोपियों को पता है उनको बुला रहे हैं, किसी एक ट्यून को बजाने से गोप बालक को पता है कि उनको बुला रहे हैं। तो जब ये पर्टिकुलर ट्यून से भगवान वंशी बजा रहे हैं तो गोपियों को पता चल गया कि ठाकुर जी उनको बुला रहे हैं। तो गोपियाँ एकदम व्याकुल हो जाती है जब उन्हें बंसी की वो वो शब्द, वो संगीत सुनाई देता है तो वे जल्दी जल्दी इससे जो है भगवान को मिलने के लिए तैयार हो रही है, क्योंकि वे अपना श्रृंगार करके जाना चाहती है। तो सुखदेव गोस्वामी उस अध्याय में बहुत ही सुंदर तरीके से विवरण करते हैं कैसे गोपियाँ काम के बीच में है, कोई अपने पति को खाना दे रही है तो कोई बच्चों को दूध पिला रही है, तो कोई घर साफ कर रही है, कोई कुछ कर रही है, लेकिन सारे काम छोड़ के सब अपना श्रृंगार करना शुरू करते हैं कि ठाकुर जी से मिलने जाना है। लेकिन इतनी बावली हो जा रही है कि जो कान आँख में लगाने का काजल होठ पे लगा रही, होठ पे लगाने वाली लाली आँखों में लगा रही है, जो ऊपर पहनना होता है कपड़ा उसे नीचे पहन रही है, और जल्दी जल्दी जो है तैयार होके वन में पहुंच जाती है। जब सारी गोपियाँ उधर वन में पहुंच जाती है तब ठाकुर जी उन्हें देख के वंशी बजाना बंद करते हैं और आश्चर्यचकित जो है एक्सप्रेशन देते हुए पूछते हैं कि क्या बात है, आप लोग यहाँ कैसे, क्या बात है। तो गोपियाँ कहते हैं आपने बुलाया। तो krishna कहते हैं भाई मैं तो अपना बंसी बजा रहा हूँ, मैंने किसी को नहीं बुलाया। नहीं, हम आपको देखने आए हैं। तो krishna कहते हैं अगर आप हमें देखने आए तो आपने हमें देख लिया, आप चले जाइए। तो गोपियाँ कहते हैं नहीं, हम नहीं जाएंगे, हम आपका संग करना चाहते हैं। और फिर शुरू होती है krishna की जो है उनके स्त्री धर्म का प्रवचन। krishna कहते हैं आप तो सब भद्र महिला है, अच्छे कुटुंब से आए हैं, ऐसे मध्य रात्रि को किसी अनजान लड़के से मिलने के लिए आना शोभा नहीं देता। स्त्री का धर्म होता है अपने बच्चों का, पति का, सास ससुर का सेवा करना, और आप यहाँ आके जो है बड़ा रिस्क लिए हो, क्योंकि वन में जो है बहुत सारे क्रूर पशु पशु घूमते हैं, तो आपको ऐसे रात में यहाँ आना नहीं चाहिए था। ठीक है, जो हो गया होगा, अब आप यहाँ से चले जाइए। तो पहले तो गोपियाँ सोचती है कि ठाकुर जी मजाक कर रहे हैं, तो हंस रही है एक दूसरे के ऊपर देख के। लेकिन जब देखा कि ठाकुर जी काफ़ी गंभीरता से जो है बात कर रहे हैं और कह रहे कि आप लोग सब जो है वापस जाइए, और तो गोपियों के आंखों में अश्रु बह रहे हैं और अपना मुंह नीचे किए हुए हैं और अपने जो पैर है उसे मट्टी में दबा के अपने होठों को चिबा के सहन, मतलब कोशिश कर रही है सहन करने के लिए, लेकिन जब उनसे और सहन नहीं होता है अपने आंखों में से अश्रु को पोंछ के वे भगवान से तर्क करना शुरू करते हैं। वे कहते हैं कि हम आपकी सेवा करना ही मनुष्य जीवन का कर्तव्य है, उत्तम कर्तव्य है। तो हम तो आपकी सेवा करेंगे, हम तो ये शरीर नहीं है, हम आत्मा है। उस तरह से कितनी सुंदर फिलॉसफी जो है गोपियाँ बात करती है। और जब ठाकुर जी ये सारी बातें सुनते हैं तो फिर वे कहते हैं अच्छा ठीक है, अब काफ़ी हो गया हमारा वार्तालाप, अब चलिए हम रास करते हैं, मैं क्लांत हो गया हूँ, जमुना के किनारे हम अभी रास करेंगे। तो ये दो बातें मुझे इस अध्याय से अच्छी लगी। एक तो ये कि गोपियाँ भी व्यस्त थी। कभी-कभी हम सोचते हैं कि हम सेवा तो करना चाहते हैं, भक्ति तो करना चाहते हैं, लेकिन क्या करें, इतना काम है, इतना हम बिजी है। लेकिन यहाँ पे भी दिखा रहे हैं कि जो भक्ति के आचार्य, जो उत्तम भक्त गोपियाँ, ऐसा नहीं कि उनके पास कोई काम नहीं था इसीलिए वे krishna की पूजा करते थे, इसीलिए वे krishna को अपना सर्वस्व दे चुके थे। लेकिन it was not by force, it was not by duty, it was not out of desire, it was not out of fear, it was out of love. इस दुनिया में जो भी काम होता है या तो हम भय से करते हैं, अरे नहीं करेंगे तो ये समस्या होगी, या तो हम इच्छा से करते हैं, अरे ये करूँगा तो मुझे ये मिलेगा, या तो हम कर्तव्य भाव से करते हैं, अरे करना ही पड़ेगा, मेरा कर्तव्य है। लेकिन सबसे उत्तम होता है जब कर्तव्य नहीं, भय नहीं, कोई इच्छा वाच वांछा कामना नहीं, जब हम प्रेम से करते हैं। गोपियाँ krishna को प्रेम करते थे और वे krishna के प्रेम के लिए सब कुछ त्यागने के लिए तैयार थे, इसीलिए उन्हें भक्ति आचार्य कहा जाता है। और दूसरी बात मुझे अच्छी लगी कि ऐसा नहीं है कि गोपियाँ कोई इमोशनल, जैसे कहते हैं ना, भावना के वश में आके krishna को प्रेम करते थे। नहीं, वे krishna तत्व को जानते थे, भली भांति वो समझते थे कि हम आत्मा है, हम शरीर नहीं है। <clears throat> मानव जीवन का कर्तव्य क्या है, हम कैसे भगवान की सेवा में नियुक्त होना चाहिए। तो इससे काफ़ी हमें इंस्पिरेशन मिलती है, प्रोत्साहन मिलता है, क्योंकि कभी-कभी हम सोचते हैं कि हम भक्ति योग पालन कर रहे हैं तो हमें ज्ञान की ज़रूरत नहीं है। हालांकि भक्ति योग ज्ञान और कर्म का मिश्रण है। भक्ति माने कर्म छोड़ना नहीं है, कर्म krishna के लिए करना है। भक्ति माने ज्ञान को रिजेक्ट करना नहीं है, krishna के बारे में ज्ञान बढ़ाना है, ये भक्ति है। कभी-कभी कुछ लोग सोचते भक्ति योगी माने सेंटिमेंटल फूल, उनको और कुछ भी पता नहीं, बस krishna krishna करते हैं। ऐसा नहीं है। भक्त माने परिपूर्णता से वो भगवान के तत्वों को जानता है, समझता है और भगवान के साथ में अपने अपना संबंध को समझने के बाद में उस संबंध के ऊपर में काम भी करना जानता है। वो जानता है कि मुझे क्या करना चाहिए। तो ये बात मुझे दोनों काफ़ी अच्छी लगी। और उसके बाद क्या होता है, जब वहाँ पे रास शुरू होता है, कहा जाता है कि साठ लाख करोड़ गोपियाँ उस दिन महारास किए हैं भगवान के साथ यमुना के तीर शरद पूर्णिमा के रात, जो एक कल्प तक चला, जो ब्रह्मा का जो एक कल्प, क्योंकि चंद्रमा तो वहाँ से हट ही नहीं रहा है, इतना सुंदर रास हो रहा है, चंद्रमा रास को देख रहे हैं, सब लोग उस रास में मुग्ध हो गए हैं। लेकिन रास के बीच में एक घटना घट गई। क्या हुआ? ठाकुर जी ने मन में सोचा, आज मैंने गोपियों को बड़ा दंड दिया, कितनी क्रूर बातें की, अब मुझे कुछ उपहार देना चाहिए, बिटर मेडिसिन के बाद में थोड़ा कुछ स्वीट लेना चाहिए, तो मैं ऐसा करता हूँ। भगवान ने क्या किया, अपने आप का जो है उन्होंने एक्सपेंशन किया, उन्होंने अपने आप को जो है एक्सपैंड करके हर एक गोपी के साथ जो है वे नृत्य करने लगे। तो जब उन्होंने अपने आप का विस्तार किया तो गोपियाँ बड़ी प्रसन्न हो गई, क्योंकि हमेशा ऐसा होता था राधा कृष्ण नृत्य करते थे और गोपियाँ उनके आसपास नृत्य करती थी, लेकिन आज इस महारास में भगवान हर एक गोपी के साथ नृत्य कर रहे हैं। उन्होंने अपने आप को साठ लाख करोड़ रूपों में विस्तार किया, जिस तरह से द्वारका में वे सोलह हज़ार एक सौ आठ रूप में हमेशा विराजित रहते हैं। गोपियों को आनंद तो आने लगा, और फिर क्या हुआ, गोपियों को आ गया अहंकार। अच्छा, कुछ तो स्पेशल है मुझ में, नहीं तो राधा रानी को छोड़ के मेरे साथ ठाकुर जी क्यों नाच नृत्य कर रहे हैं, तो समथिंग स्पेशल तो है। तो मुझे इस इस ये जब मैंने पढ़ा तो मेरे मन में एक विचार आया कि भक्ति जीवन में हमें भी कभी-कभी ऐसा भाव आ जाता है, जब हम थोड़ा सा कुछ अच्छा करने लगते हैं भक्ति में और थोड़ा सा ठाकुर जी हमें रेस्पॉन्स देना शुरू करते हैं तो हमें गर्व आना शुरू हो जाता है, समथिंग तो मेरे बारे में स्पेशल होगा, देखो मुझे इतना लोग जो है मान दे रहे हैं, मेरा मैं जो सेवा करता हूँ परफेक्ट, मैं भगवान के लिए माला बनाती हूँ कितना सुंदर, मैंने आज राजभोग बनाया कितना। तो जब हमें गर्व आ जाता है तब कृष्ण वहाँ नहीं रहते, क्योंकि हृदय की जो जगह है बहुत छोटी है, वहाँ पे सिर्फ एक पर्सन रह सकता है। जब कृष्ण रहते हैं तो गर्व नहीं रहता, और जब गर्व रहते हैं तो कृष्ण चला जाते हैं। तो ये भक्त के जीवन में ये एक इम्पोर्टेंट लेसन है। प्राइड कम्स बिफोर फॉल कहते हैं ना, जैसे ही अहंकार आया मतलब कृष्ण अभी वॉकआउट कर लेंगे, वे हमारे जीवन से बाहर निकल जाएंगे। बचपन में आ, हमें हिंदी टीचर कबीर के बहुत सारे दोहे सिखाती थी, तो मुझे एक दोहा याद है, उसमें कबीर जी कहते हैं, प्रेम गली अति साकरी तामे दो न समाए, जब हरि था तब मैं नहीं, जब मैं था तब हरि नहीं। प्रेम गली अति साकरी, ये प्रेम की जो गली है बहुत साकरी है, नैरो है, बहुत ही साकरी है, दो जने नहीं हो सकते उसमें। जब हरि था, जब ठाकुर जी को बिठाएंगे तो मैं नहीं, फिर हमारा ये मिथ्या अहंकार, मैं सो एंड सो हूँ, उसकी जगह नहीं है। जब हरि है तब मैं नहीं, लेकिन जब मैं हूँ तब हरि नहीं, तब हरि चले जाएंगे कि ठीक है तुम सो एंड सो हो तो तुम रहो, मैं चला। तो यहाँ पे गोपियों को अहंकार आया। भगवान ने क्या किया, राधा रानी का हाथ पकड़ा और रास के बीच से निकल गए। अब गोपियाँ जो है जब देखा krishna नहीं है तो वे रोने लगे और krishna को खोजने लगे। अब जब krishna को खोज रहे हैं तो आगे चल के यहाँ क्या होता है, राधा रानी को लेके ठाकुर जी चले गए हैं। लेकिन एक जगह पे राधा रानी कहती है मुझसे और चला नहीं जाएगा, मेरे पैरों में दर्द है। तो krishna कहते हैं अच्छा ठीक है, तुम्हें पीठ पे बिठा लेता हूँ, तुम आ जाओ मेरे पीठ पे। और जैसे ही ठाकुर जी झुके राधा रानी को पीठ पे लेने के लिए, ठाकुर जी अंतर्ध्यान हो गए और फिर राधा रानी भी उनके विरह में रोने लगी। अब ये बात बताई गई है भागवतम में, लेकिन आनंद वृंदावन चंपू में कवि कर्णपूर्ण कुछ और बताते हैं। वे कहते हैं राधा रानी को, गोपियों को कभी गर्व आ ही नहीं सकता, क्योंकि ये जो काम, क्रोध, मोह, मद, मत्सर्य, लोभ, ये सारे अनर्थ भक्त में नहीं होते। क्योंकि ये सारे अनर्थ उनमें नहीं है, इसीलिए तो krishna उनका संग कर रहे हैं। गोपियों को अहंकार नहीं आया था, तो अच्छा तो नहीं आया था तो क्या हुआ था? तो कवि कर्णपूर्ण कहते हैं, एक्चुअली मैं थोड़ा जूम करके बता रहा हूँ, क्योंकि सुखदेव गोस्वामी तो जो है संक्षेप में बता रहे हैं, क्योंकि उनके पास केवल सात दिन है और दसम स्कंद माने पांचवा दिन हो चुका है, पाँच या छठा दिन हो चुका है। तो वे तो संक्षेप में, जैसे कभी-कभी हम देखते हैं ना गूगल मैप में, आप देखो हैदराबाद कहाँ है या बॉम्बे कहाँ है, आप सिर्फ डॉट देख सकते हो, लेकिन जब आप थोड़ा सा और जूम करोगे, थोड़ा सा और जूम करोगे तो हर एक गली गली भी आपको हैदराबाद में दिखाई देगी। तो यहाँ पे तो जूम आउट किया हुआ है, सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा बता रहे हैं, लेकिन हमारे जो वैष्णव आचार्य हैं वो जूम इन करते हैं। तो उन्होंने कहा एक्चुअली क्या हुआ था मैं बताता हूँ। गोपियाँ मन में सोच रही है, हम जो ये krishna के साथ नृत्य कर रहे हैं हमें तो आनंद आ रहा है, लेकिन krishna को तो तभी आनंद आएगा जब वो राधा रानी के साथ नृत्य करेंगे। हम तो krishna के योग्य है ही नहीं, फिर भी हमें आनंद देने के लिए krishna जो है हमारे साथ नृत्य कर रहे हैं। तो हम ऐसा क्या करें कि krishna हमें छोड़ के राधा रानी के पास चले जाएं, क्योंकि हम चाहते हैं krishna का आनंद, हमारा आनंद नहीं। तो जानबूझ के गोपियाँ क्या है, गर्व दिखाती है, सो that Thakur ji उन्हें छोड़ के राधा रानी के पास जाए। लेकिन यहाँ जब देखते हैं कि राधा रानी और krishna दोनों ही गायब है, उनका क्या इच्छा थी कि हमारे साथ नृत्य ना करके राधा रानी के साथ नृत्य करें और हम उनको देखेंगे, लेकिन यहाँ तो वो चले ही गए। तो तब गोपियों को लगा ये हमने क्या कर दिया, हमने गलत किया, हमारे सामने, हमारे आँखों के सामने से krishna अंतर्ध्यान हो गए हैं।
और फिर जब वे ढूँढने लगे कृष्ण को वृंदावन की उस गंभीर गंभीर वन के भीतर में, एकदम घना जंगल के अंदर में वे कृष्ण को ढूंढ रहे थे, कहाँ गए कृष्ण, कहाँ गए। और वे इतनी जो है आ, क्या है भाव विभोर हो रही थी कि वे हर एक पत्ती को, डालों को, पक्षियों को पूछ रही है गोपिकाएं, क्या कृष्ण यहाँ से आए थे, क्या कृष्ण आए, क्या तुमने कृष्ण को देखा, ओ मालती फूल क्या तुमने कृष्ण को देखा, ओ पत्ता तुमने कृष्ण को देखा। और कहीं कहीं उन्होंने देखा कि वृक्ष थोड़ा सा झुका हुआ है, तो गोपियाँ कहती है ज़रूर कृष्ण यहाँ से गुजरे होंगे, नहीं तो ये वृक्ष झुका हुआ क्यों है, कृष्ण को छाया देने के लिए ये वृक्ष झुका हुआ है। वृक्ष क्या तुमने कृष्ण को देखा, ओ भूमि माता तुम तो बहुत भाग्यवान हो, वराह रूप में कृष्ण ने तुमको पत्नी के रूप में स्वीकार किया है, क्या कृष्ण यहाँ से चल के गए थे कहीं। भा बावरी हो रही है, सबको पूछ रही है, हे हिरन क्या तुमने कृष्ण को देखा। और फिर एक गोपी काफ़ी बुद्धिमान थी, कहा पक्का कृष्ण यहाँ आए हैं। क्यों? कहते हैं कि एक जगह अंगूठा का छाप है, लगता है कि कृष्ण ने जो है अपने अंगूठे को दबा के इस वृक्ष में से कुछ फूल तोड़े हैं, क्योंकि ये वृक्ष में फूल भरे हुए हैं, तो कृष्ण ज़रूर यहाँ से आए हैं। दूसरी गोपी बोलती है अरे देखो दो नहीं चार पैर दिख रहे हैं यहाँ पे, कृष्ण के साथ कोई और भी है। और फिर ये श्लोक वहाँ पे जो भागवत में आता है, अन्य आराधितो नूनम भगवान हरि ईश्वरा। यहाँ पे राधा रानी की बात आती है वेरी सटल वे, मतलब एकदम सूक्ष्म रूप से पता नहीं चलेगी, उस तरह से राधा रानी का नाम आ जाता है आराधितो। तो यहाँ पे गोपियाँ कहते हैं लगता है इस गोपी ने कृष्ण की बहुत अच्छे से सेवा की है, इसीलिए कृष्ण इन इस गोपी को अलग से लेके आ गए हैं। मुझे यहाँ पे एक बात अच्छी लगी कि गोपियों का ईर्ष्या भाव नहीं है, या गोपियाँ ऐसा भी नहीं कह रही है कि देखो ये गोपी कृष्ण की फेवरेट है इसीलिए कृष्ण नहीं, इस गोपी ने कृष्ण की अच्छी तरह से सेवा की है, दैट हैज़ प्लीज्ड कृष्णा, इसीलिए कृष्ण को आनंद मिला है, इसीलिए कृष्ण इन इस गोपी को लेके आए हैं। तो मुझे ये बात इतनी अच्छी लगी कि कभी-कभी हमारे आध्यात्मिक जीवन में जब हमारे गुरु भाई, हमारे गुरु बहनों के साथ में हम सवास करते हैं, तो कभी-कभी ऐसा होता है अरे ही सो लकी ना, इसको कितना अच्छा, अरे ही सो फॉर्चुनेट, इनके ऊपर तो हमेशा स्पेशल मर्सी। ये सोचने का तरीका गलत, गलत है। सोचने का तरीका ऐसा होना चाहिए उन्होंने कितनी अच्छी सेवा की होगी इसीलिए ठाकुर जी उन पे प्रसन्न हुए, इसीलिए उनको ठाकुर जी ने जो है दया दिखाई है। इन्होंने गुरु महाराज की कितनी अच्छी सेवा की होगी इसीलिए गुरु महाराज की विशेष कृपा, क्योंकि जो साधु है, जो संत है, भगवान है, उन्हें पक्षपात करना आता ही नहीं। वे सबको समान रूप से प्रेम करते हैं। कृष्ण किसी को भी विशेष रूप से प्रेम नहीं करते, वे सबको समान रूप से प्रेम करते हैं। जिस तरह से एक हवन कुंड होता है, हवन कुंड के पास आते हैं तो हमें गर्मी लगती है, हवन कुंड से दूर जाते हैं तो हमें गर्मी नहीं लगती है।
लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि हवन कुंड पक्षपात दिखा रहा है, इसको ज़्यादा गर्मी दे रहा है। जो krishna की सेवा करते हैं, krishna के पास आते हैं, krishna की विशेष कृपा उन पे होती है। जो नहीं करते सेवा, जो दूर रहते उन पे कृपा नहीं होती है। तो यहाँ पे गोपियाँ ऐसे नहीं कह रही कि ये krishna की फेवरेट है, कहती नहीं नहीं, इन्होंने krishna की इतनी सुंदर सेवा की है कि krishna देखो उनको अलग से लेके गए हैं। और यहाँ पे फिर जो है सुखदेव गोस्वामी तो राधा रानी का नाम स्पष्ट से नहीं बताते, बस सटल वे से बताते हुए आगे चले जाते हैं। अब गोपियाँ सोच रही है कि चार पैर तो यहाँ दिखाई दे रहे, कहीं कहीं सिर्फ दो पैर दिखाई दे रहे हैं, तो क्या हुआ, क्या उन्होंने उस गोपी को गोद में लिया था? तो ये सारे सोचते हुए जब वे आगे बढ़ते हैं, वहाँ क्या देखते हैं, राधा रानी बैठी है, वो भी रो रही है। अब राधा रानी रो रही है क्योंकि krishna राधा रानी को भी छोड़ के चले गए। तो भागवत में बताते राधा रानी को छोड़ के krishna क्यों चले गए, क्योंकि राधा रानी को गर्व आ गया था। लेकिन हमारे कवि कर्णपूर्ण बोलते नहीं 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 नहीं, राधा रानी को गर्व नहीं आया था, इसके पीछे एक प्लान है राधा रानी का। राधा रानी मन में सोच रही है कि केवल मैं krishna के साथ आनंद क्यों करूं, ये आनंद सारी गोपियों को भी मिलना चाहिए। तो krishna जो मुझे अलग से लेके आ गए हैं, मैं जानबूझ के धीरे धीरे चलूँगी तो अपने आप गोपियां हमें खोज खोज खोजते हुए आ जाएगी और उनको भी krishna की प्राप्ति होगी। तो जानबूझ के राधिका जो है krishna को कहती है, कान्हा ये फूल मुझे दे दो, ये कितना अच्छा है, थोड़ा सा धीरे चलो, अब मैं और नहीं चल पाऊँगी, मैं बैठ मैं यहाँ बैठना चाहती हूँ। तो वे देरी कर रही थी क्योंकि वे चाहती है कि गोपियाँ जल्दी से आए और उन्हें खोज ले। राधा रानी को गर्व आ ही नहीं सकता। राधा रानी का तो ये स्वभाव है, वे krishna को सबको देना चाहते हैं। राधा रानी को ऐसा गर्व कैसे हो सकता है कि देखो मैं कितनी स्पेशल हूँ, krishna सिर्फ मेरे साथ रहना चाहता है। ऐसा अगर होता तो हम गौड़ीय वैष्णव राधा रानी का विग्रह krishna के पास में रख के पूजा करते ही नहीं, क्योंकि राधा रानी तो हमें krishna के पास आने ही नहीं देगी। बोलेगी हम मैं तो बहुत स्पेशल हूँ, मैं और krishna स्पेशल है, तुम लोग सब दूर रहो। राधा रानी तो चाहती है हमें krishna से मिलाने के लिए, तो उन्हें कैसे गर्व आ सकता है। वे तो krishna को बांटना चाहती है, krishna उनके हैं, वो krishna को बांटना चाहते हैं, तो उन्हें अहंकार कैसे आ सकता है। तो राधा रानी का ये सारा प्लान था कि जल्दी से गोपियाँ आ जाए, लेकिन प्लान तो फेल हो गया, krishna तो उन्हें भी छोड़ के चले गए। अब ये गोपियाँ राधा रानी को देख के और भी दुखित, अरे हमें नहीं मिले krishna, कोई बात नहीं, कम से कम राधा रानी के साथ होते तो भी हम प्रसन्न होते। यहाँ पे हम देखते हैं कि गोपियों का कितना सुंदर स्वभाव। इस भौतिक जगत में हमारा स्वभाव तो ईर्ष्या से भरा रहता है। हम सोचते हैं अगर हमें नहीं मिले krishna तो किसी को नहीं मिले, ये हमारा नहीं हुआ तो ये किसी का भी नहीं होना चाहिए। हम अगर दुखित है, आप देखिए साधारण हमारी मेंटालिटी होती है, अगर घर में करंट भी चला जाए तो सबसे पहले हम दरवाज़ा खिड़की खोल के देखते हैं बाजू वाले घर में करंट है कि नहीं। अगर उनके घर में भी करंट नहीं है तो हमें करंट के साथ में कोई समस्या नहीं है, लेकिन वहाँ अगर करंट है और हमारे पास नहीं है तो हमें प्रॉब्लम होता है।
अगर हम बस बस मिस करें तो प्रॉब्लम होता है। हमारे साथ दस जने और बस मिस किए तो फिर हमें दुख नहीं होता है। ये हमारा स्वभाव है। तो यहाँ पे लेकिन गोपियों का स्वभाव विपरीत है। वही सोचते हमें आनंद ना मिले कोई बात नहीं, कम से कम राधा रानी और krishna आनंद में रहे। लेकिन जब देखते हैं राधा रानी भी रो रही है तब गोपियों को और भी दुख होता है। अब गोपियाँ सोच रही है हम इस घने जंगल के अंदर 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 चले जा रहे हैं, यहाँ तो चंद्रमा की कांति भी नहीं पहुँच रही है, इस अंधकार में हम krishna को कहाँ ढूंढेंगे, चलो जमुना के तीर चले जाते हैं। सारी गोपियाँ जो है एक दूसरे का हाथ पकड़ते हुए जमुना के तीर में समवेत हो जाते हैं, वहाँ सब पहुँच जाते हैं। अब क्या करेंगे पहुँचने के बाद? अब वे सारे सोच रहे कि क्या गलती की है हमने, क्यों krishna हमें छोड़ के चले गए। और यहाँ पे शुरू होता है विरह गीत, जो है हमारा आज का विषय, जो है इकतीसवां अध्याय, Gopi Geet, गोपी का विरह गीत। उन्नीस श्लोक है इसमें। और ये गाया गया है, सारे गोपियाँ मिल के गाती है, ऐसा नहीं कि एक गोपी। इसलिए आप देखिए अध्याय के शुरुआत में लिखा गया है गोप्यो उचूहा, उचूहा माने बहुवचन, गोप्यो उवाचा माने एक वचन, लेकिन यहाँ तो बहुत सारी गोपियाँ, इसलिए गोप्यो उचूहा। इनफैक्ट जीव गोस्वामी के गोपाल चंपू में तो गोपियों का नाम भी दिया हुआ है, कौन सी गोपी ने गाया, गाया कौन सा श्लोक, कैसे पता चला जीव गोस्वामी को? हाव भाव से। जीव गोस्वामी कहते हैं जिस तरह से ये श्लोक को बिठाया गया है, जिस तरह से इस श्लोक को सजाया गया है, पक्का इसी गोपी ने गाया होगा, क्योंकि ये krishna को इस तरह से ही डांटती है। हाँ, इस गोपी ने ही बोला होगा ये श्लोक, क्योंकि ये इसके भाव ऐसे हैं, लेकिन यहाँ पे भागवत में तो नाम नहीं है। तो हम अब क्या करेंगे, एक एक उसको गाएंगे और फिर डीपली जो है उसके अर्थ को समझने की कोशिश करेंगे। सो हम यहाँ पे शुरू करेंगे। <clears throat> गोप्योचूहा जयति तेऽधिकं जन्मना व्रजा श्रयत इन्दिरा शाश्वतात्र हि दया तदृश्यतां दिक्षु तावका त्वयि धृता सवा त्वां विचिन्वते। गोपियों ने भी शुरू कहा किया, कहते हैं जयति ते अधिकम जन्मना व्रजा। गोपियाँ कहते हैं ये जो वृंदावन धाम है, ये जो व्रज भूमि है, ऑलरेडी बहुत ग्लोरियस है, इसकी महिमा तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अधिकम इसकी जय माने ग्लोरी, तो इसकी जो कीर्तन गुणगान कीर्तन कर रही है गोपियाँ, तो इसकी जो आ, महिमा है अधिक हो गई है। क्यों?
जन्म ना व्रजा, हे कृष्ण, क्योंकि यहाँ पे मुझे आप लोग क्षमा करेंगे, ये Gopi Geet समझाते हुए मैं कृष्ण को आप नहीं कहूँगी, तुम कहूँगी, क्योंकि हम गोपियों के भाव में ये सारे जो है समझने की कोशिश कर रहे हैं और गोपियाँ तो कृष्ण को तुम ही कहती है, तो हमें क्षमा करिएगा। तो यहाँ पे गोपियाँ कहती है क्योंकि तुम, तुमने यहाँ पे जन्म, जन्म लिया है ना कृष्ण, इसलिए जयति ते अधिकम, ये व्रज की जो महिमा है बहुत बढ़ गई है। श्रयत इंदिरा शाश्वत रहे, इतनी बढ़ गई है इस व्रज की महिमा कि लक्ष्मी देवी जो है वो वैकुंठ छोड़ के यहाँ तुम्हारे पीछे पीछे आ गई है। तो दूसरी गोपी बोलती है क्यों आ गई है यहाँ पे पीछे पीछे? तो कहते हैं कि क्योंकि कृष्ण इतने सुंदर है दिखने में, इतने सुंदर है कि वैकुंठनाथ को छोड़ के लक्ष्मी देवी हमारे कृष्ण के पीछे पागल है। तो दूसरी गोपी कहती है लेकिन हमारे कृष्ण इतने सुंदर क्यों लगते हैं? तो दूसरी गोपी कहती है क्योंकि यशोदा माता इतनी सुंदर तरीके से सजाती है कि वैकुंठ में लक्ष्मी देवी भी जो है उनके सुंदर सजावट को देख के प्रलोभित होके वृंदावन आ गई है। दूसरी गोपी बोलती नहीं नहीं, केवल सुंदर लगने से कुछ नहीं होता, सुंदर लगने वालों को थोड़ा कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए, तब ज़्यादा सुंदर लगते हैं। और ये कॉन्फिडेंस जो है, ये आत्म विश्वास जो है कृष्ण को कहाँ से आया है? ये नंद बाबा का बेटा है ना, इसलिए उसको थोड़ा अभिमान है कि मेरे पिताजी जो है व्रज के राजा है। तो सुंदरता और गर्व थोड़ा सा कॉम्बिनेशन मिलके कितने सुंदर हमारे कृष्ण लगते हैं कि वैकुंठ से लक्ष्मी देवी आ गई है। और यहाँ पे कहते हैं शाश्वत रही, ऐसा नहीं है कि लक्ष्मी देवी आके देख के चली गई, यहाँ पे परमानेंट शाश्वत भाव से रह गई है वृंदावन में। कहती है मैं नहीं जाऊंगी, मैं तो यहीं रहूंगी, मैं कृष्ण को देखना चाहती हूँ। इनफैक्ट एक लीला आती है जब लक्ष्मी देवी को नारद मुनि वैकुंठ में आके कृष्ण का इतना गुणगान करते हैं, वो ऐसे है देखने में, वैसे है, ऐसे है। तो लक्ष्मी देवी सोचती है मुझे भी रास में भाग लेना है, मैं भी कृष्ण को देखना चाहती हूँ। तो लक्ष्मी देवी जब आती है नीचे, वे रास में भाग लेना चाहती है, लेकिन जब वे अंदर जाती है तो उन्हें रोक दिया जाता है। गोपियाँ पूर्णमासी कहती है आप नहीं आ सकते अंदर में। तो लक्ष्मी देवी कहते मैं क्यों नहीं आ सकती, पत्नी हूँ मैं उनकी। तो कहते हैं यहाँ पे पत्नी को, यहाँ पे कोई मैडम्स, जो आप जो मैडम जैसे लगती है ना, इतने ज़्यादा अलंकार किया हुआ है, उनके लिए कोई जगह नहीं। यहाँ पे सिर्फ दासी, जो कृष्ण के दासी है, किंकर है, उनकी प, आ, सेविका है, केवल उनके लिए है ये जगह, आप यहाँ नहीं आ सकते। तो लक्ष्मी देवी सोचती है मैं क्यों नहीं आ सकती, मैं तपस्या करूँगी, मैं कृष्ण को प्रसन्न करके मैं रास के अंदर में जाऊँगी। तो वो कृष्ण लक्ष्मी देवी ने क्या किया, एक झाड़ के नीचे बैठ के तपस्या करना शुरू कर दिया। अभी भी कलयुग हो गया है, लक्ष्मी देवी तपस्या कर रही है, लेकिन उनको रास में जाने की परमिशन नहीं मिली है। तो अभी भी आप अगर वृंदावन में बिल्ववन, वृंदावन के जो बारह फॉरेस्ट है उसमें से एक वन का नाम है बिल्ववन। आप अगर बिल्ववन जाएंगे तो वहाँ पे लक्ष्मी जी का एक मंदिर है। वहाँ पे पुजारी आपको ये लीला बताएंगे और पुजारी आपको कहेंगे देखिए लक्ष्मी जी अभी भी बैठी है, तपस्या कर रही है, लेकिन उन्हें रास के अंदर में प्रवेश नहीं मिला है। तो ये रास के अंदर में प्रवेश नहीं है, लेकिन लक्ष्मी देवी वृंदावन में स्थायी भाव से तपस्या कर रही है, वहीं बैठी हुई है। तो जयति ते धिकम जन्म नाव्रजा, ये वृंदावन की ग्लोरी महिमा बढ़ गई है क्योंकि आपने यहाँ पे जन्म लिया है और लक्ष्मी देवी भी यहाँ शाश्वत भाव से रह रही है। आपकी श्रूयता, श्रेयता माने श्रूयता रूट से आता है, माने सेवा करना चाहती है। दयत दृश्यताम दीक्षुतावकाश, दयत माने ओ प्रिय krishna, प्रिय जो हमारे प्रिय होते हैं उसे कहते हैं ना दयता। तो ओ प्रिया दृश्यताम दीक्षुतावकाश, ढूंढ रहे हैं आपको चारों दिशा में, कहीं आप मिल नहीं रहे हमें। त्वयि धृता सवास त्वाम विचिन्वते, अगर आप और हमें नहीं दिखाई दिए तो ये जो श्वास, हमारा श्वास जो हमने पकड़ा हुआ है हम छोड़ देंगे। उसका मतलब हम प्राण त्याग कर देंगे, क्योंकि हमसे और ये श्वास रुकनी रुकने वाली नहीं है अगर हम आपको नहीं देख पाएंगे। गोपियों का कहना है कि भगवान के विरह में शरीर त्याग करना बड़ी बात नहीं है। जब नित्यानंद प्रभु को स्वामी जी लेके चले गए थे तीर्थ यात्रा में, तो हड़ाई पंडित ने अपना शरीर त्याग कर दिया था। जब श्री राम वनवास में चले गए थे तो दशरथ महाराज ने अपना शरीर त्याग कर दिया था। भगवान के विरह में शरीर त्याग करना बड़ी बात नहीं है, विरह में जीना ये बहुत बड़ी बात है कि भगवान नहीं है और फिर भी आप जो है अपने शरीर को रखोगे और उनकी सेवा करते रहोगे, ये बहुत बड़ी बात है। तो विरह में विरह में सेवा करना बहुत उत्तम माना जाता है। लक्ष्मण ने भी ठाकुर जी की सेवा की थी, लेकिन भरत महाराज ने विरह में सेवा की। ठाकुर जी को देख नहीं पा रहे थे, फिर भी उनकी सेवा की, ये बड़ी बात है। जैसे श्रील प्रभुपाद जी हमेशा कहते थे, जब भक्त उन्हें मिलने वृंदावन आते थे कार्तिक फेस्टिवल में या कभी गौर पूर्णिमा में मायापुर में, तो वे कहते थे हम आपके साथ रहना चाहते प्रभुपाद, हम नहीं जाना चाहते। प्रभुपाद कहते नहीं, अगर हमें तुम सच में गुरु को प्रेम करते हो तो ऐसा नहीं है कि गुरु के पास बैठे रहना है, गुरु की वाणी, गुरु जो चाहते हैं उन निर्देशों को, उन आदेशों का पालन करना ही गुरु को सच में प्रेम करना है। तो तुम जाओ और प्रचार करो अलग-अलग देशों में। तो यहाँ पे जो है विरह में भगवान का विरह इनसे सहन नहीं हो रहा है और वे कह रहे हैं कि आप जल्दी से वापस आ जाओ। यहाँ पे गोपियों का विरह के बारे में बताया गया है कि कैसे वे भगवान के बिना एक मिनट नहीं रह पा रही है। सी मुझे एक कथा याद आ रही है, चंडीदास और ऐसे अलग-अलग बहुत सारे पोएट्स कहते हैं ना, जो मतलब कविता करते हैं, कवि, उनकी भजन चैतन्य महाप्रभु सुनते थे। और उसमें से एक भजन बहुत सुंदर है जहाँ पे वे बता रहे हैं कि राधा रानी एक बार ललिता और विशाखा से कहती है कि कृष्ण का विरह मुझसे और सहन नहीं होता है, हे ललिता हे विशाखा मुझे थोड़ा विष दे दो। तो ललिता और विशाखा कहते हैं राधा रानी को कि विष तो हम दे देंगे राधा, लेकिन विष पीने से भी तुम मरोगी नहीं। बोला क्यों? क्योंकि आपको अमृत का ओवरडोज हो गया है। कैसे अमृत का ओवरडोज हो गया है, नेक्टर का ओवरडोज हो गया है? क्योंकि आप कृष्ण को देखती हो आँखों से, तो इसलिए आँख में बहुत ज़्यादा अमृत चला गया है। आप कृष्ण को पहनाए हुए फूलों का गंध लेती हो तो नाक में अमृत का ओवरडोज हो गया है। कृष्ण का नाम लेती हो तो आपके शरीर में अमृत का ओवरडोज हो गया है। कानों में कृष्ण की वेणु सुनती हो, मन से कृष्ण के बारे में सोचती हो, पूरे शरीर में अमृत नेक्टर का ओवरडोज हो गया है। उतना ज़्यादा ओवरडोज होने से जो है पॉइजन काम नहीं करेगा, विष काम नहीं करेगा। राधा रानी कहती है कोई बात नहीं, दे के तो देखो, और देखो ललिता अगर मैं मर गई ना तो मेरे शरीर को जलाना मत। बोला क्यों? नहीं क्या जलाओगे, कृष्ण के विरह में मैं इतनी जल चुकी हूँ, जले हुए शरीर को क्या जलाना। अच्छा एक काम करो, मेरे शरीर को ना जल समाधि मत देना, क्योंकि इतने ज़्यादा कृष्ण के रो के लिए रोई हूँ, अश्रु अश्रु अश्रुओं में मैं ऑलरेडी डूबी हुई हूँ, डूबे हुए शरीर को और क्या जल में डुबाना। अच्छा एक काम करो, मैं जब मर जाऊंगी ना तो मेरे मृत शरीर को तमल के जो वृक्ष होता है उसके डाल पे लगा देना। ललिता कहते क्यों लगाए तमल के वृक्ष के ऊपर में? बोलते तमल का रंग जो है कृष्ण के रंग के समान है, इसलिए बंगाली में एक भजन है, तमल कालो कृष्ण कालो तमल कालो ताई तो तमल भालो भाषी। राधा रानी कहती है कृष्ण काले तमल काला, इसलिए जब मैं तमल को देखती हूँ मुझे कृष्ण की याद आती है। राधा रानी कभी कभी तमल के वृक्ष को आलिंगन करती है कृष्ण जान के, तो कहते हैं कि तमल के वृक्ष के डाल में मेरे शरीर को रख देना, जब कृष्ण आएंगे तब वो मेरे शरीर को देख पाएंगे। तो ललिता विशाखा कहते पर अरे तुम्हारा शरीर तब तक रहेगा कैसे, देखो डाल पे तो बहुत सारे कौवे हैं, ये सारे कौवे तो तुम्हारे मृत शरीर को खा लेंगे। तब राधा रानी रोने रोने लगती है, ललिता विशाखा के पैर पे गिर जाती है, कहती है हे ललिता हे विशाखा एक काम कर दो मेरा, सिर्फ केवल एक काम। मतलब क्या? बोला ये जो कौवे हैं ना उनको कहना जब मैं मर जाऊँ ना मेरे शरीर को खा ले, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरा शरीर को खा सकते हैं, केवल मेरे दोनों आंखें हैं ना उनको मत खाना। क्यों? वो तो वो जो आंखें अगर बची रहेगी तो जब कृष्ण मथुरा से आएंगे तब मैं वो दोनों आंखों से कृष्ण को देखूंगी, बस मैं इतना ही चाहती हूँ। तो अब ये सारी बातें सुन के ललिता विशाखा वृंदा देवी सारी गोपियाँ, उनको कृष्ण पे क्रोध आ रहा है, इतना ज़्यादा राधा रानी तड़प रही है, कृष्ण आते क्यों नहीं है मथुरा से। तो वृंदा देवी ने आज बोला मैं आज कृष्ण का कान पकड़ के।
कान पकड़ के मथुरा से मैं लेके आ रही हूँ। राधा तुम बिल्कुल मत रो, मैं अब भी गई और अभी आई, आज देखो मैं क्या करती हूँ, लेकिन एक एक मदद चाहिए मुझे। राधा रानी ने कहा क्या? बोला तुम्हें याद है एक बार जब तुम krishna से मान कर रही थी, krishna से तुम नाराज़ हो गई थी, तब krishna ने तुम्हें एक पत्र लिखा था। krishna ने कहा था हे मेरी प्राण प्रिय राधा, मैं तुम्हारा दास हूँ, इति इति नंद का कुमार krishna कर, कहाँ पे उन्होंने साइन किया था, वो लेटर मुझे चाहिए जहाँ पे उन्होंने लिखा है कि वो आपके दास है। ये पत्र ले जाऊंगी मैं मथुरा और krishna को दिखाऊंगी, तुम तो राधा के दास हो, क्या कर रहे हो यहाँ पे, चलो सीधा। तो राधा रानी वो पत्र लेके आती है, संभाल के रखा है krishna के प्रेम पत्र को। तो वहाँ पे krishna ने लिखा हुआ इति तुम्हारा दास नंद का कुमार। तो वृंदा देवी उस पत्र को लेती है। गांव की गोपियाँ थी, तो उनकी जो साड़ी जब वो पहनते हैं तो यहाँ नाक तक साड़ी का पल्लू रहता है। और फिर वो जब गई मथुरा नगर में, मथुरा में तो सिटी है वो, ये लोग तो गांव से आए हो, मथुरा की जो सिटी के लेडीज़ है वो इतना घूंघट नहीं डालती है, तो वो समझ गए ये तो कोई गांव से आई लग रही है क्योंकि इतना घूंघट जो डाला हुआ है। तो सब उनको बुला बुला के पूछ रहे कहाँ से आई हो तुम, क्या कर रही हो यहाँ पे? वो कहती मैं वृंदावन से आई हूँ। अच्छा क्या काम है यहाँ पे? नहीं मैं krishna से मिलने आई हूँ। तो फिर वो मथुरा के जो वासी उन्हें डांट देते हैं, बोलते krishna ऐसा नहीं कहते हैं, ये हमारे राजकुमार है, राजकुमार krishna ऐसे संबोधित करो, krishna ऐसा नहीं कहते, ये हमारे राजकुमार है, मथुरा के राजकुमार है। तो कहती है ठीक है तुम्हारे जो भी होंगे राजकुमार, मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। मथुरा के वासी कहते हैं ऐसा कोई नहीं मिल सकता हमारे राजकुमार को, तुम्हारे पास अपॉइंटमेंट है, कितने महीने पहले ली थी, किससे ली थी, कैसे होगा, तुम नहीं मिल सकती। अब इनको समझ में नहीं आता है क्या करें। ऐसे तैसे करके किसी तरह से सबको पूछ पूछ के पहुंच गए मथुरा के राजभवन के सामने। मथुरा के राजभवन के सामने जब खड़े हैं तो वहाँ पे बड़े बड़े सैनिक खड़े हुए, कहते क्या चाहिए, ओरे छोरी कहाँ से आई हो, क्या चाहिए तुमको? नहीं मैं krishna से मिले। krishna ये क्या बात हुई, राजकुमार krishna को, हाँ वही जो तुम्हारे हैं राजकुमार, मैं उनसे मिलने आई हूँ। देखो ऐसे तो हम किसी को मिलने नहीं देते, क्या वो तुम्हें जानते हैं, क्या वो तुम्हें पहचानते हैं? अब वृंदा देवी को आता है गुस्सा, बड़ा आया पहचानने वाला, क्या krishna कौन है वो हमारा कल का छोरा। अच्छा ठीक है, एक काम करो, मेरा नाम बोलो, वो अभी आ जाएंगे मुझे लेने के लिए। सैनिक लोग हंसने लगे, बोला हम अंदर नहीं जाएंगे, हम ऐसे तुम्हारे जैसे बहुत आते हैं मिलने के लिए। वृंदा देवी ने कहा अच्छा ठीक है, तुम अगर राजा को नहीं बुलाते हो कोई बात नहीं, मेरे पास एक ऐसा मंत्र है, ये मंत्र बोलने से तुम्हारा जो राजा है वो भाग के मेरे पास आ जाएगा। सैनिक और भी हंस रहे, अच्छा हम भी सुनेंगे मंत्र, बोलो कौन सा मंत्र है, हम देखते कैसे हमारे राजा तुम्हारे पास आते हैं। वृंदा देवी कहते देखो मैंने पहले ही वार्निंग कर दिया तुम लोगों को, अब मैं ये मंत्र शुरू कर रही हूँ, देखना तुम्हारा राजा भाग के आएगा। बोला ठीक है शुरू करो।
अब सब आतुरता से देख रहे क्या मंत्र है इसके पास में। फिर वृंदा देवी ने शुरू किया, राधे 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 राधे। और जैसे जैसे राधे राधे कह रहे हैं, krishna के कान में राधा रानी का नाम पड़ा। krishna आश्चर्यचकित, मथुरा में राधा रानी को कौन याद कर रहा है। krishna भागते हुए, सही कपड़े भी पहने नहीं थे, भागते भागते पहुंचते कि कौन हो तुम, मेरी राधा का नाम कह रही हो। अब krishna समझ जाते हैं कि कोई तो स्पेशल है जो राधा को जानता है, पहचान तो नहीं पा रहे क्योंकि साड़ी का घूंघट तो नाक तक लगा हुआ है। तो krishna कहते हैं जो भी है आप दया करके अंदर राजभवन में आइए, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। अब वृंदा देवी जो है बड़े गर्व से वो सैनिकों के सामने देख रहे हैं कि मैंने कहा था ना ऐसा मंत्र बोलूँगी कि आपके राजा मेरे पीछे आएंगे। तो फिर उनको ले जाते हैं krishna और उन्हें बिठाते हैं आसन के ऊपर में और फिर कहते हैं कि कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। वृंदा देवी कहते हैं आप तो राजा के पुत्र हैं, राजकुमार हैं, मुझे न्याय चाहिए। अच्छा ज़रूर आपको न्याय मिलेगा, क्या हुआ, क्या समस्या है, आपका नाम क्या है, आप आई कहाँ से है। वृंदा देवी कहती है मेरा नाम, मैं कहाँ से आई, आम, भूल गई कहाँ से आई, मेरा नाम याद नहीं आ रहा है। krishna कहा ये क्या, खुद का नाम क्या कोई भूल जाता है, आपका नाम क्या है, आप कहाँ से? नहीं वही तो कह रही हूँ ना, याद नहीं आ रहा है मैं कहाँ से आई, मेरा नाम क्या है, मैं सब भूल गई। krishna कहते ऐसा तो मैंने कभी पहले नहीं देखा, ये तो अजीब सी बात है। तो वृंदा देवी ने कहा इसमें अजीब क्या है, मैं तो देखती हूँ जो भी इस नगरी मथुरा में आते हैं वो भूल जाते हैं वो कहाँ से आए हैं, उनका किन के साथ क्या रिश्ता है, उनका नाम क्या है। ऐसा तो मैं देख रही हूँ मथुरा नगरी का कोई रोग है, यहाँ पे आके सब ऐसे हो जाते हैं। अब krishna समझ गए ये तो मुझे ही टाना मार रही है कि मैं जो है वृंदावन से आके वृंदावन वासियों को भूल गया हूँ, मैं भूल गया हूँ कि मेरा उनके साथ क्या रिश्ता है, उसका मतलब ये मुझे टाना मार रही है। तो krishna साथ ही साथ में जो है विषय को बदल देते हैं, आ, ठीक है छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, आपको आपका नाम याद नहीं आता है तो कोई बात नहीं, आप, आपको न्याय चाहिए ना, बताइए क्या है आपकी समस्या, मैं आपको न्याय दूंगा। फिर वृंदा देवी कहते हैं हम तो गांव के सिंपल गर्ल्स हैं, साधारण लड़कियां हैं, हमारे, हमने हमारे गांव में एक तोते को पाला था, सुंदर सा तोता। उस तोते को हम माखन खिलाते, उस तोते को हम अच्छी तरह से जो है उसका ध्यान रखते, लेकिन पता नहीं एक दिन वो तोता उड़ के मथुरा आ गया और मथुरा में कुछ लोगों ने हमारे तोते को पकड़ के पिंजरे में डाल दिया, हमें हमारा तोता वापस चाहिए। तो उसका मतलब krishna समझ गए। वृंदा देवी कह रही है कि हमारा तोता माने krishna, हमारे तोते को किसी ने मथुरा में जो है पिंजरे में बंद कर दिया है, हमारे तोते को हमने बड़ा किया है, पोषण देते हुए, माखन खिलाते हुए, हमें हमारा तोता वापस चाहिए।
अब वृंदा देवी कोड लैंग्वेज में बात कर रही है तो krishna भी कोड लैंग्वेज में बात करते कहते देखो आ, मैं आपको अच्छा से समझाता हूँ, थोड़ा समझने की कोशिश करिए। हवा, नदी, पक्षी, ये किसी के नहीं होते हैं। जिस तरह से आप देखो, अगर वृंदावन से कोई हवा यहाँ आती है तो क्या मैं कह सकता हूँ ये वृंदावन की हवा है, तुम वृंदावन चले जाओ, मथुरा क्यों आ रहे हो, मथुरा की हवा वृंदावन आ सकती है। जिस तरह से नदी होती है, क्या नदी का प्रवाह कोई रोक सकता है कि ये नदी इस शहर से इस शहर क्यों जा रही है? कोई पक्षी होता है, तोता होता है, क्या हम तोते को रोक सकते हैं? कभी इस डाल में बैठेगा तो कभी उस डाल में बैठेगा। तो इनकी कोई जाति, इनकी कोई सीमा नहीं होती, वे जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हैं। उसका मतलब ठाकुर जी कहना चाहता है कि मैं तो भगवान हूँ, मुझे कोई रोक नहीं सकता, मैं किसी एक का नहीं हूँ, मैं तो सबका हूँ और मैं सबको आनंद देता हूँ। तो जब ये सारी बातें करने लगे तब वृंदा देवी को आया गुस्सा, उन्होंने निकाला अपना घूंघट और कहा, अच्छा बड़े आए तोते, तुमको अभी बताता हूँ, तोता नदी हवा किसी का नहीं होता, तुम तो हमारे हो। और भगवान के जो है कान पकड़ रही है। गोपियाँ जो है भगवान को बहुत प्रेम करती थी और उनका भगवान पे पूरा पूरा हक था, जब भी चाहे भगवान को जो चाहे कह देती थी। मुझे गुजराती का एक, गुजराती में एक भजन याद आ रहा है। अभी गोपियाँ krishna से कहती है, नंदना कुंवर तमे बहु रंग रसिया, मारे कारण लाला व्रज माए वसिया। नंदना कुंवर तमे न करो बढ़ाई, मोटा थया मारू माखन खाई। कहते नंदना कुंवर तमे ना करो बड़ाई। गोपियाँ कहती इतना ओवर एक्टिंग, इतना एक्शंस मत मारो, तुम जो ये बड़े हुए हो ना, मारू माखन खाई, मेरा माखन खा के मुझे ही, मेरे सामने इतनी सारी एक्टिंग, छोटे से बच्चे मेरा माखन खा के बड़े हुए और इतना ज़्यादा तुम मेरे सामने ये मत करो। ये गोपियों का एक भाव है, krishna को वो अपना मानती है। तो ये कहानी काफ़ी लंबी है, लेकिन उसके बाद क्या होता है और कैसे krishna उन्हें मनाते वापस भेजते हैं वृंदा देवी को, कहते बस थोड़ी दिन के बाद है, मैं अभी आ रहा हूँ वृंदावन, मुझे यहाँ थोड़ा सा काम है, तुम जाओ मैं आता हूँ। और फिर वृंदा देवी जो है उनका संदेश राधा रानी को देते हैं। तो ऐसी बहुत सारी सुंदर सुंदर लीलाएं हैं, लेकिन फिर हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे अगर हम उस लीला में और जाएंगे। तो उस तरह से यहाँ पे गोपियाँ जो है krishna से कह रहे हैं कि तुम जल्दी से वापस आओ, नहीं तो हम हमारे श्वास को और नहीं रोक पाएंगे, हम हमारे शरीर को छोड़ देंगे कान्हा अगर तुम वापस नहीं आए तो।
एक विशेष कमेंट्री मैंने पढ़ी थी एक वैष्णवाचार्य का, जहाँ पे वे जयति ते धिकम का कुछ और मतलब बता रहे हैं। वे कह रहे हैं जयति ते धिकम माने गोपियाँ krishna से कह रही है जय तो हमारी होगी, तुम ये जो हमारे साथ खेल खेल रहे हो ना, लुका चोरी का खेल, जहाँ पे मतलब हमने आंखें बंद की और फिर सारे छुप जाते और फिर हमें जाके ढूंढना पड़ता है, खेला होगा आपने भी बचपन में। तो ये जो हमारे साथ तुम खेल खेल रहे हो ना, हम लोग जीतेंगे इस खेल में। तुम ये मत सोचना कि हम हार मान के घर वापस चले जाएंगे, हम तुम्हें ढूंढ के ही रहेंगे, हमारी ही जय होगी, ऐसे गोपियाँ कहती है। तो बहुत सुंदर सुंदर अलग अलग भावों से जो है वैष्णवाचार्य इस एक श्लोक को बहुत सुंदर तरह से समझाते हैं। तो इस तरह से जो है गोपियाँ कहती है कि तुम जो है तुम्हारे पीछे यहाँ पे लक्ष्मी देवी भी आई हुई है, तुम्हारी सेवा करना चाहती। सी लक्ष्मी देवी वृंदावन में है, इसीलिए वृंदावन सामान्य जगह नहीं है। देखने में लगेगा कि वैकुंठ का ऐश्वर्य ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे सब कुछ वज्र जैसे कहते हैं डायमंड्स एंड प्रेशियस स्टोन्स से बना हुआ है, और वृंदावन तो लगता है जैसे फूल फल झाड़ घास नहीं, एक्चुअली वृंदावन की माटी के हर एक कण भी चिंतामणि राय, चिंतामणि पत्थर से ज़्यादा मूल्यवान है। और वहाँ भी ऐश्वर्य है, लेकिन ऐश्वर्य ढका हुआ है, दिखाई नहीं देता है, क्योंकि लक्ष्मी देवी साक्षात वहाँ पे विराजित है। लक्ष्मी देवी जहाँ krishna है वहाँ लक्ष्मी देवी है। भगवान के बिना जो लक्ष्मी को पूजा करता है वहाँ लक्ष्मी नहीं रहती है, क्योंकि लक्ष्मी देवी चंचला है, वो चली जाएगी। जो केवल लक्ष्मी की पूजा करता है, आप देखेंगे ओवर the time, अगर आप पूरा रिसर्च करो उनकी फैमिली के बारे में, तो आफ्टर सम जनरेशन्स जो है लक्ष्मी देवी चली जाती है। लेकिन जहाँ पे लक्ष्मी नारायण दोनों की पूजा होती है वहाँ शाश्वत भाव से लक्ष्मी रहती है। क्यों? क्योंकि लक्ष्मी का स्वभाव है चंचला, वो रह नहीं पाती एक जगह। लेकिन जहाँ पे पति होते हैं, पति के सामने क्या होती है साधारण तो स्त्रियाँ पति के सामने वाम स्वभाव, बहुत ही हम्बल और बहुत ही टॉलरेंट और पेशेंट और सारी अच्छी क्वालिटीज़ ये करती है। तो भगवान खुद जहाँ पे है तो लक्ष्मी देवी एकदम जो है अपना चंचल स्वभाव छोड़ के वहाँ स्थिर भाव से रहती है। तो किसी भी को भी अगर चाहिए कि लक्ष्मी देवी हमारे जीवन में आए तो लक्ष्मी नारायण दोनों को बुलाना है। तो उस तरह से यहाँ पे गोपियाँ ये बात कहती हुई इस श्लोक का अंत करती है। दूसरे श्लोक में चले जाएंगे।
उदासये साधु जात सा सरसिजोदरा श्रीमुषादृशा सुरतनाथ ते शुल्कदासिका वरदने ज्ञातो नेह किं वधा। यहाँ पे गोपियाँ बोलती है कितना सुंदर वातावरण है, इस वातावरण में ऐसा कोई खेल खेलता है क्या, लुका छुपी का खेल। इस वातावरण में तो एक दूसरे का संग करना चाहिए। तुम देखो शरद ऋतु है, शरद पूर्णिमा की रात है, शरद उदास ये उदाशय, सारे उदाशयों में जल एकदम भरा पड़ा है, साधु जात सत सरसी जो दरा, और ये सारे जल उदाशयों के बीच में कमल के फूल हैं जो बहुत सुंदर से विकसित हुए हैं। और ये कमल के फूल इतने सुंदर से, साधु जात माने good quality, fine quality, fine quality कमल के पुष्प विकसित हुए। क्यों? श्री मुषादृशा, क्योंकि आपके सुंदर दो नयन ईक्ष उनके तरफ देख रहे हैं, इसलिए वे इतनी सुंदर तरीके से विकसित हो रहे हैं। तो ये बहुत सुंदर पॉइंट है, क्योंकि जब गोपियाँ उनतीसवें अध्याय में भगवान को मिलने के लिए आई थी, तब भगवान एक बात बोलते हैं, कहते तुम सब इतनी सुंदर नारियाँ हो, इतनी सुंदर हो तुम लोग देखने में, तुम्हारे सुंदरता का विवरण नहीं करना ये मुझसे नहीं होगा। तो ये आप चाहे तो पढ़ सकते, ये श्लोक आता है जहाँ पे krishna ऐसा कहते। तो यहाँ पे गोपियाँ उस बात को याद करके कह रहे हैं कि क्यों ये कमल पुष्प सुंदर है, अच्छे क्वालिटी के विकसित हुए हैं, क्योंकि आपकी नज़र उस पे पड़ी है। उस तरह से हम भी, जो आपने अभी अभी कहा सुंदर है, क्यों है हम सुंदर? क्योंकि आपकी नज़र पड़ी है। अगर आप अपनी नज़र विड्रॉ कर लोगे, आप अपनी, आप हमारी तरफ नहीं देखोगे तो हम मुरझा जाएंगे। जिस तरह से जब सूर्य की कांति फूलों पे नहीं पड़ती है तो फूल मुरझा जाते हैं, उस तरह से हम मुरझा जाएंगे। हमें आपकी आँखों के दर्शन, हमें आप हमारी तरफ देखिए, दया करके वापस आ जाइए। ये गोपियाँ कह रही है, सरद उदास ये साधु जात सद। ऑफकोर्स इसकी बहुत सारी सुंदर सुंदर कमेंट्री है, केवल इस दो, दो लाइन पे पूरा क्लास हो सकता है, इतनी सुंदर सुंदर कमेंट्री। कहीं एक जगह वैष्णवाचार्य कह रहे हैं सरद उदास ये साधु जात सद, माने गोपियाँ कह रही है कि भक्तों का मन भी ऐसा उदाशय के जैसा ही होता है। शरद ऋतु में ये सारे उदाशय, they look so clean and crystal clear, कितने स्वच्छ, कितना स्वच्छ है। जिस तरह से एक भक्त का मन होता है, भक्त का मन भी स्वच्छ होता है, मलिन नहीं होता है, उसमें कोई उसमें कोई मलिनता नहीं होती है। और जिस मन में मलिनता नहीं होती है उसमें भक्ति का कमल पुष्प उगता है। लेकिन ये भक्ति का कमल पुष्प तभी विकसित होता है जब भगवान की मर्सी, मृषा दिशा, भगवान की जब उनके तरफ देखते हैं। अगर भगवान उनसे दृष्टि हटा देंगे तो उनका जो है भक्ति का फूल मुरझा जाएगा। तो इसलिए गोपियाँ कह रहे हैं कि हम मुरझा जाएंगे अगर आप हमारी तरफ नहीं देखेंगे, तो आप दया करके वापिस आइए। सरदुदास ये साधु जात सत सरसी जोदरा श्री मुषादृशा। फिर कहते हैं सुरतनाथ ते शुल्क दासिका। सुरतनाथ, सुरतनाथ माने हमने तो सुना था कि आप प्रेम के देवता है और प्रेम के देवता के पास में हम प्रेम मांगने आए थे, तो हमने सोचा था प्रेम के देवता को प्रेम मांगेंगे तो प्रेम देगा। प्रेम देना तो दूर की बात है, आप तो भाग गए, हमें छोड़ के ही चले गए, ये क्या बात हो गई। हाँ, शुल्क दासिका, हम आपके क्या कहते हैं ना परिचारिका, हम आपकी परिचारिका है, आपकी काम वाली, आपकी दासी है, हमारे साथ में ऐसा खेल क्यों खेल रहे हो? तुम एक काम करो, ऐसा खेल तुम अपने समान लोगों के साथ खेलो जो आपके समान है। हम हम हमारे पास इतनी बुद्धि नहीं है तुम्हारे साथ ये खेल खेलने के लिए, हम सिंपल काउहर्ड गर्ल्स, ग्वालन है हम, हमारे पास इतनी बुद्धि नहीं है, दया करके तुम वापस आओ। वरद निघ्न तो नेह किम वधा, वरद निघ्न, तुम्हें वरदान देना चाहिए, प्रेम का वरदान देना चाहिए। कोई तुम्हारे पास में आता है तो, लेकिन तुम तो खून कर रहे हो, मारना चाहते हो, कोल्ड ब्लडेड मर्डर, ये क्या बात हो गई? कोई तुम्हें प्रेम मांगने आता है तो किम वधा, तुम मार दोगे, उसे खत्म कर दोगे, क्योंकि ये तो मारना ही हुआ ना। तुम जो हमारे सामने से चले गए हो, तुम्हारी अनुपस्थिति हमें मार रही है, तो ये तुम गलत कर रहे हो krishna, तुम वापिस आओ। मुझे यहाँ पे एक सुंदर बात ये लगी, शुल्क दासिका। एक्चुअली ये जो दासी शब्द है इसकी बहुत स्पेशल बात है ये, क्योंकि जब हम लोग दीक्षा लेते हैं ना तो हमारा नाम भी हो जाता है दासी, दास, दासी। लेकिन ये दास, ये दासी, ये बहुत बड़ी बात है एक्चुअली, एक छोटी बात नहीं है। दासी होना माने भगवान का नौकर नहीं, भगवान का गुलाम। गुलाम और नौकर में बहुत फ़र्क है। नौकर मतलब नौकर को वेतन मिलता है, salary at the end of the month, पैसा मिलता है काम करने के लिए। नौकर को छुट्टी मिलती है, मेडिकल लीव, कैजुअल लीव, छुट्टियाँ होती है। नौकर को टाइमिंग्स होता है, सुबह नौ बजे आएंगे, शाम को पाँच बजे चले जाएंगे, ये नौकर है। लेकिन हम भगवान के नौकर नहीं हैं, दास है। दास के कुछ छुट्टी नहीं होती है। गुलाम कहते हैं ना, स्लेव इंग्लिश में कहे तो। गोपियाँ कहते हैं हम तुम्हारे नौकर नहीं हैं, हमें तुमसे सैलरी नहीं चाहिए, दास है तुम्हारे। दास मतलब दास का कोई टाइमिंग नहीं होता है, दास चौबीस घंटा काम करता है, दास को वेतन नहीं मिलता है, हाँ, दास को कोई छुट्टी भी नहीं मिलती, कोई लीव भी नहीं होता है। तो हम तो तुमसे कुछ मांग नहीं रहे हैं। हम iskcon में आने के बाद हम सोचते हैं, जब हमारा दीक्षा का नाम हो जाता है दास, मैं भी तो भगवान का दास हूँ, दासी, लेकिन हम उस दास और दासी के स्तर से बहुत दूर में है, क्योंकि हमें तो हर महीना सैलरी चाहिए भगवान से, हर महीना चाहिए। हम तो भगवान से कहते हैं कि अरे मैं इतना सुंदर साधना कर रही हूँ, मैं मंगला आरती, दर्शनार्थी, गुरु पूजा, क्लास, भागवत पढ़ना, प्रसाद लेना, वैष्णव का संग करना, बुक डिस्ट्रीब्यूशन करना, दान देना, कितना कुछ कर रहा हूँ, तो उसके रिटर्न में आप मेरे लिए इतना नहीं कर सकते। तो उसका मतलब हमें वेतन चाहिए, हमें ठाकुर जी से कुछ चाहिए, मैं इतना कर रहा हूँ, आप मेरे लिए कुछ करो। तो ये तो दास वाली बात नहीं, ये तो नौकर वाली बात है। नौकर को सैलरी मिलेगी, कुछ मिलेगा, लेकिन दास बनने से हम अभी बहुत दूर हैं। लेकिन एक दिन हमें उस पोजीशन में आना है जहाँ krishna से कुछ नहीं चाहिए, हम केवल आपके गुलाम हैं। आश्लिष्य वा पादरतम पिनास्तु माम मदर्शनम मर्माहतम करोतु वा यथा तथा विधाति लंपतो मत्प्राणनाथा स्वसैव नापरा। तुम हमें धक्का मारो, लात मारो, हमसे बात ना करो, हमें हमें परवाह ना करो, फिर भी हम तुम्हारे दास रहेंगे। ये है भक्त का भाव। तो यहाँ पे कह रहे हम तो तुम्हारे दास हैं, हमारे साथ ये कैसा खेल खेल रहे हो, krishna दया करके तुम वापस आ जाओ। गोपियाँ कह रही है तुम बिना शस्त्र के मार रहे हो, कम से कम शस्त्र से मारेंगे तो गोपियाँ कंप्लेन कर सकती, देखो krishna ने हमें मारा, खून निकल रहा है, देखो ये हमें मार रहा है। लेकिन तुम इस तरह से मार रहे हो, किसी को कंप्लेन भी नहीं कर सकते कि ये हमें मार रहा है, ही is killing अस, ये हमारे सामने नहीं आके जो है हमें मार रहे हैं krishna. तो ये हम किसी को बता भी नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे गोपियाँ krishna की सुंदर रूप के बारे में भी बता दी है। श्री, श्री माने सुंदर, श्री मुषादृशा, बहुत सुंदर। क्यों? ये गोपियों का भाव है कि साधारण तो इस भौतिक जगत में हम देखते हैं कुछ लोग देखने में बहुत सुंदर होते हैं, लेकिन उनका स्वभाव अच्छा नहीं होता है। कुछ लोगों का स्वभाव बहुत अच्छा होता है, लेकिन देखने में सुंदर नहीं होते हैं। बहुत कम हम देखते हैं कि देखने में भी सुंदर, स्वभाव भी सुंदर, गुण भी अच्छे, ऐसा बहुत रेयर होता है। और साधारण तो हम ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर कोई देखने में अच्छा है तो उसका मतलब उसका मतलब उसका स्वभाव भी अच्छा ही होगा, ऐसा हमारा एक एक्सपेक्टेशन होता है। तो यहाँ पे गोपियाँ कहती हैं हम भी ऐसा ही सोच रहे थे कि तुम इतने सुंदर हो देखने में, तुम्हारा स्वभाव भी अच्छा होगा, पर लगता है कि तुम्हारा स्वभाव अच्छा नहीं है, तुम तो हमें मारना चाहते हो। हम इतने होप से तुम्हारे पास में आए हैं, प्रेम के देवता हमें प्रेम प्रदान करेंगे, लेकिन आप तो जो है हमें मारना चाहते हो। तो दया करके हे krishna हमारे पास में तुम वापस आ जाओ, हमें इस तरह से तुम आ, मत मारो। शुल्क दाशिका, निःशुल्क, बिना मूल्य के तुम्हारी सेवा कर रहे हैं हम, आ, हमें ऐसा मत करो। अम, और एक श्लोक लेके मैं ख़त्म करूँगी। विषजलाप्ययात् व्यालराक्षसात् वरशमारुतात् वैद्युतानला वृषमयात्मजात् विश्वतो भयात् ऋषभते वयं रक्षिता मुहुः। गोपियाँ कहती है, पूर्व में तुमने हमें कितनी बार बचाया है और भविष्य में भी तुम बचाने वाले हो, तो वर्तमान में मारना क्यों चाहते हो? ये समझ में नहीं आ रहा है। विष जलाप्ययाद, कालिया सांप जो यमुना के नदी में विष फैला रहा था उसको तुमने निकाल के हमें बचाया। व्याल राक्षसाद, अघासुर से तुमने तुमने हमें बचाया। वरस मारुताद, मारुताद तूफान तृणवर्त से हमें बचाया। वैद्युतानलाद, इंद्र क्या वज्र से हमें बचाया, गिरिराज गोवर्धन को उठा के। वृष, वृष माने अरित्रासुर से, साढ़ से हमें बचाया। मयात्मजाद, माया दानव के बेटा व्योमासुर से हमें बचाया। विश्व तो भयाद, सारे विश्व को भय से बचाने के लिए, मुक्त करने के लिए तो आप आए हो। और उस विश्व के अंदर में तो वृंदावन है और वृंदावन के अंदर हम हैं, तो सबको बचाना चाहते हो तो हमें क्यों मारना चाहते हो? ये समझ में नहीं आ रहा है। और मारना ही चाहते थे तो पहले बचाया क्यों, तभी मार देते। तो अब ये क्या हो रहा है? ऋषभते वयम रक्षितामो, दया करके हमें बचाओ, हम और हमारे प्राण को रख नहीं पाएंगे, जल्दी से krishna तुम वापिस आओ। तो यहाँ पे कोई पूछ सकता है कि अरित्रासुर और व्योमासुर की बात क्यों आ रही है? अरित्रासुर और व्योमासुर तो अभी तक आए भी नहीं है, वो तो रासलीला के बाद में आने वाले हैं, तो गोपियाँ ऐसा क्यों कह रही है? तो विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर अपनी कमेंट्री में कहते हैं कि गर्ग मुनि जब आए थे वृंदावन, तब उन्होंने बता दिया था किन किन दानव को krishna मारने वाले हैं। और एक जगह विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ये भी कहते हैं कि क्योंकि गोपियाँ नित्य सिद्ध भक्त है, ऐसे बहुत बार लीलाएं उन्होंने देखी है, पहले पहले भी ये लीलाएं हो चुकी है, तो उन्हें बाई हार्ट है कौन से दानव के बाद कौन से दानव को मारने वाले, क्योंकि ये तो फिक्स्ड है krishna का, इसके बाद ये, इसके बाद ये, ऐसा होता है, तो वे जानते हैं, वे पूरे तत्व को जानते थे। गोपियाँ केवल इमोशनल भक्त नहीं, उनको पूरा ज्ञान था। तो इसलिए वो फ्यूचर का भी बता रहे हैं कि फ्यूचर में भी बचाने वाले हो और पूर्व में भी बचाया था, भविष्य में भी बचाओगे, तो वर्तमान में प्रॉब्लम क्या है, मार क्यों रहे हो हमें? तो दया करके जो है तुम वापिस आ जाओ krishna, ये कहते हैं। तो एक सुंदर बात, जब krishna मथुरा गए थे और वहाँ पे उन्होंने नंद महाराज से कहा कि अब मुझे थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पे, बाबा आप जाइए, मैं आता हूँ वृंदावन। तब नंद महाराज ने भी यही बात कही थी krishna से, कहा कि लाला तुमने जब गिरिराज गोवर्धन उठा के हमें बचाया था ना इंद्र के ताप से, तो तब हमें थोड़ा सा डर लग रहा था कि छोटी सी उंगली में गिरिराज को तुमने उठाया है, कहीं तुम्हारा बैलेंस ऑफ ना हो जाए, ये गिरिराज हम पे गिर ना जाए। लेकिन पता है लाला, अब मुझे मन में क्या लग रहा है, उस दिन अगर गिरिराज हमारे सिर पे गिर गया होता और हम मर गए होते तो अच्छा होता, क्योंकि आज तुम जो ये बात बोल रहे हो ना कि बाबा आप जाओ, मैं बाद में आऊँगा, मैं इसको सहन नहीं कर पा रहा हूँ, ये ये जो दुख तुम मुझे दे रहे हो, मैं तुम्हारे विरह में नहीं रह सकता। तो उसी दिन मर गए होते, गिरिराज हम पे गिर जाता तो बेहतर होता। तो व्रजवासियों को krishna से इतना ज़्यादा प्रेम है, वे krishna के विरह को सहन नहीं कर पा रहे। कहीं और मैंने पढ़ा था कि विष जलाप्य याद का भी विशेष विश्लेषण किया है। विष जलाप्य याद माने गोपियाँ कह रही है कि जो जीव इस भौतिक जगत में मनुष्य जन्म पाने के बाद भी अपनी इंद्रियों को भगवान की सेवा में नहीं लगा के अपने भोग के लिए व्यवहार करते हैं, तो वे विष जल, विष जल में तैर रहे हैं। तो गोपियाँ कह रही है कि हम भी तो विष जल में तैर रहे थे, लेकिन तुम जो ये वृंदावन में आए हो, अब तुमसे जो हमारी प्रीति बढ़ गई है, अब जो हमारे हर एक इंद्रिय से हम तुम्हारा पान कर रहे हैं, विष जल से हम मधुर रस में तैर रहे हैं, तो अब तुम्हारी अनुपस्थिति से हमें फिर से विष जल में क्यों डुबा रहे हो? हमारी इंद्रियों का काम है सिर्फ तुम्हें देखना, तुम्हारी बातें सुनना, तुम्हारी बातें करना, तो हमें तुमसे दूर क्यों कर रहे हो? गोपी का मतलब ही ये है, गो पी, गो माने इंद्रिया, पी माने पिबती, जो अपनी हर एक इंद्रियों से भगवान को पी रही है वो है गोपी। तो अब जो तुम हमारे सामने नहीं हो तो हम फिर से विष जल में डूब रहे हैं, दया करके हमें आप बचाओ। सो उस तरह से जो है गोपियाँ ये बात कहते हुए इस श्लोक को अंत करती है। दूसरे श्लोक में चले जाएंगे। न खलु गोपिका नन्दनो भवान् अखिल देहिनाम् अन्तरात्मदृक् विखनसार्थितो विश्वगुप्तये सखौ देवान् सात्वतां कुले।
यहाँ पे गोपियाँ कह रही है, देखो krishna, बदमाशी मत करना, हमें पता है तुम कौन हो। न खलु गोपिका नंदनो भवन, ऐसा नहीं है कि तुम केवल नंद महाराज और जशोदा के बेटे हो। अखिल देही नाम अंतरात्मा देख, सबके हृदय में परमात्मा के रूप में तुम विराजित हो। इसीलिए ये जो हम रो रहे हैं ना तुम्हारे लिए, तुम्हें सुनाई दे रहा है, तुम क्लियरली सुन रहे हो कि हम तुम्हारे लिए रो रहे हैं, फिर भी तुम वापस नहीं आ रहे हो। यहाँ पे क्यों ऐसा गोपियाँ क्लैरिफाई कर रही है? कभी-कभी ऐसा होता है ना, हम लोग अगर किसी का फ़ोन नहीं उठाना चाहते तो हम कहते हैं एक्चुअली फ़ोन चार्जिंग में रखा था, मैंने देखा नहीं, आपने फ़ोन किया था, ओ एक्चुअली फ़ोन साइलेंट में था, एक्चुअली फ़ोन उस रूम में था, मुझे रिंगटोन सुना ही नहीं दिया। तो गोपियाँ सोच रही है krishna भी ऐसा बोलेंगे, अरे आप लोग रो रहे थे क्या मेरे लिए, क्यों रो रहे थे? एक्चुअली रासलीला करते करते मेरे को बीच में पैरों में दर्द हो गया, मैं थक गया तो मैं घर जाके सो गया। अरे आप लोग पूरा रात मेरे लिए रो रहे थे क्या? अरे मुझे तो पता ही नहीं था ये बात। तो इसीलिए गोपियाँ बोले देखो <laughs> वो सब ओवर एक्टिंग मत करना, तुम्हें पता है हम लोग क्या, हम, हम, हमें क्या हो रहा है, कल सुबह आ, आके अच्छा मुझे तो पता ही नहीं, ये मत, मत बोलना। अखिल देही नाम अंतरात्मदृक, सबके हृदय में तुम हो, और हम जो तुम्हारे लिए ये बीच रात में घने जंगल में अकेली स्त्रियाँ रो रही है, तुम सुन रहे हो हर एक बात को, फिर भी तुम नहीं आ रहे हो krishna. अखिल देही नाम अंतरात्मदृक। तो krishna पूछेंगे अच्छा मैं अंदर में था तो बाहर क्यों आया, बाहर क्यों आया? थर्ड लाइन में कहता है विखन सारथी तो विश्वगुप्त, ये विखन माने ब्रह्मा जी, अर्थी तो माने ब्रह्मा जी ने जब सृष्टि की तब उन्हें बहुत दुख लगा कि इस जीव, इस सृष्टि में सब जीव जो है आध्यात्मिक, आदिदेविक, आदिदेविक आदि भौतिक ताप से सफ़र कर रहे, इनका सोल्यूशन क्या है? हे भगवान आप यहाँ पे लीला करो, इन जीवों को तारो, उद्धार करो। तो विखन सारथी तो ब्रह्मा ने जो अर्जी की थी विश्वगुप्त, ये पूरे विश्व की रक्षा करने के लिए आप जो है आए हो। सख उदयवान सात्वतम कुले, तो हमारी रक्षा क्यों नहीं कर रहे हो? विश्व के अंदर तो वृंदावन है, वृंदावन के अंदर तो हम हैं, हमारी रक्षा क्यों नहीं कर रहे हो? सख उदयवान, पहले कहा तुम भगवान हो, ऊपर में दो लाइन में कहा, लास्ट लाइन में कहते ओ सखा, माने इमोशनल ब्लैकमेल, हो सकता है तुम भगवान हो, हमारे तो सखा हो ना, हम पे इतना दया नहीं करोगे। ओ friend, you are our friend, हमारे दोस्त हो तुम, सखा हो, क्यों हमें ऐसे मार रहे हो? जल्दी से तुम वापस आ जाओ। और एक बात यहाँ मुझे सुंदर लगी, उदयवान, गोपियों ने krishna को यहाँ पे जन्म नहीं कहा, उदय माने जिस तरह से सूर्य उदय होता है और अस्त होता है, सूर्य का जन्म नहीं होता। जिस तरह से उसी तरह से भगवान का भी आविर्भाव होता है, जन्म नहीं होता। और ये बात गोपियाँ भली भांति जानती है, इसीलिए यहाँ पे शब्द यूज़ करती है उदयवान। तुम आए हो, तुम्हारा अपीयरेंस हुआ है, तुम्हारा आविर्भाव हुआ है। कहाँ हुआ है तुम्हारा आविर्भाव? सात्वतम कुले। सात्वतम माने इसके दो अर्थ है। सात्वतम माने सात्विक भक्त, जो सात्विक पुण्यशाली भक्त है उनके घर में तुम्हारा जन्म हुआ है। या तो ये भी कह सकते हैं सात्वत कुले माने यदुकुल में आपका जन्म हुआ है। क्यों यहाँ पे दो अर्थ है? क्योंकि अगर कृष्ण गोपियों से कहेंगे मेर मैं कोई यदुकुल का नहीं हूँ, मैं तो यशोदा का नंद का बेटा हूँ, तो भी ठीक है, हाँ सात्विक भक्तों के घर में तुम्हारा जन्म हुआ है। और अगर कृष्ण कहते नहीं नहीं मैं कोई नंद यशोदा का बेटा नहीं हूँ, मैं तो यदुकुल, हाँ तो ठीक है, फिर, फिर भी तुम पे जमता है, सात्वतम कुले से तुम हो। क्योंकि हम जानते हैं जीव गोस्वामी गोपाल चंपू में क्या कहते हैं, कृष्ण का एक ही साथ में दो जगह आविर्भाव हुआ था, मथुरा के कारागार में और यशोदा महारानी के सामने गोकुल में। तो यहाँ पे बोल रहे सात्वतम कुले। यहाँ पे गोपियाँ कह रही है सखा दया करके तुम वापिस आ जाओ, तुम हमारी हर एक बात जानते हो, सुन रहे हो। उसका मतलब गोपियाँ जानती थी कि कृष्ण भगवान है, लेकिन उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। अगर कृष्ण, जैसे विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं कि अगर अगर क्या कहते हैं निम नमक, क्या नमक के बस्ते, बहुत सारे नमक के 40-50 केजी नमक को आप समुद्र में डालोगे तो समुद्र को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि समुद्र इतना खारा होता है। उसी तरह से कितना भी कृष्ण ऐश्वर्य दिखा दे, वृंदावन वृंदावन के व्रजवासियों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनके लिए कृष्ण उनका अपना है, उनके लिए कृष्ण समान है। तुमी अमी समा, गोप बालक क्या कहते हैं कृष्ण को, ज़्यादा ज़्यादा एक्शन मत दिखाओ, तुम हम समान है। जस्ट एक बार गिरिराज उठा लिया मतलब अपने आप को बड़ा मत मानो, कितनी बार तो गेम में मैं तुम्हें हरा चुका हूँ कृष्ण, तुम्हारे पीठ पे तुम मुझे लेके गए हो, बड़ी बड़ी बातें मत करो, जस्ट क्योंकि तुम नंद बाबा के बेटे हो तो हमारे सामने तुम इतना एक्शन मत दिखाओ। उनके लिए ये गोपियों का भाव है। उनके लिए सी कोई कितना भी बड़ा सेलिब्रिटी क्यों ना हो, कोई बड़ा हीरो या कोई बड़ा कोई स्टार क्यों ना हो, घर में कोई उनको पता नहीं देता है। घर में उन्हें साधारण भाव से ही रहना पड़ता है, परिवार कुटुंब के सदस्यों के साथ। उसी तरह से कृष्ण हो सकते हैं भगवान है, लेकिन वृंदावन तो उनका घर है और उनके घर में उनको कोई पता नहीं देता है। उनके घर में तो नंद बाबा कहते हैं ए कृष्ण मेरे पादुका लेके आओ, और नंद बाबा के लिए कृष्ण भागते हैं और नंद बाबा की पादुका लेके आके सिर पे लीजिए बाबा आपकी पादुका, तो उनको यहाँ पे कोई परवाह नहीं करता है। तो ये गोपियाँ कहती है कि जो भी है हम सब जानते हैं कि तुम ये सारी बातें सुन रहे हो, दया करके तुम जल्दी से वापस आ जाओ। नेक्स्ट श्लोक में जाएंगे। विरचिता भयं वृष्णिधूर्यता चरणमीयुषां संसृते भया। करसरोरुहं कान्तकामदां शिरसि देहिना श्रीकराग्रहम्। यहाँ पे कह रहे विरचिता अभयम। कृष्ण आप तो अभयम देते हैं, किसको? चरणमी उषाम, आपकी चरण कमल का जो आश्रय लेते हैं कृष्ण, आप उनको अभय, अभय, उनको आप अभय का दान देते हैं। वृष्णि धुर्यते संसृते भया। वृष्णि धुर्यते माने यहाँ पे कह रहे ओ बेस्ट ऑफ वृष्णि, वृष्णि कुल के उत्तम जो है वो आप है। क्यों यहाँ पे बार बार याद करा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे गोपियों का भाव ये है कि तुम वृष्णि कुल के हो, तुम क्षत्रिय हो, क्षत्रिय का तो कर्तव्य होता है बूढ़ों, बूढ़ों की रक्षा करना, बच्चों की, स्त्री की, ब्राह्मण की, गाय की, ये तो तुम्हारा कर्तव्य है। तो तुम एक क्षत्रिय हो कि स्त्रियों को मारना चाहते हो? इसलिए कह रहे वृष्णि धुरियते, तुम वृष्णि कुल के राजकुमार हो, तुम्हें ऐसे स्त्रियों को मारना नहीं चाहिए। और जो तुम्हारे चरणों की आश्रय लेता है उन्हें तो तुम भय से मुक्त करते हो, तो हमें क्यों तुम भय से मुक्त नहीं कर रहे हो? हम इस आ, आ, क्या कहते हैं रात्रि में यहाँ पे अकेले तुम्हारे लिए रो रहे हैं और तुम हमारे लिए आ नहीं रहे हो, हमें बचाने के लिए जो है, हमारी रक्षा करने के लिए तुम आ नहीं रहे हो। अच्छा, तो कृष्ण कहेंगे अरे बाबा इतना बार बुला रहे हो, बुला रहे हो, क्या काम है, क्या करूँ, आके क्या करूँ? कर सरोरुहम कांत कामदाम, कांत माने प्रिया, क्या करोगे? कर सरोरुहम, तुम्हारे जो ये दोनों हाथ है ना, सिरसि देही ना, हमारे सिर पे रखो, हमें आशीर्वाद करो। श्री कराग्रहम, कौन सा हाथ? कंफ्यूज मत होना, श्री कराग्रहम वही हाथ जिससे तुम लक्ष्मी देवी का हाथ पकड़ते हो ना वैकुंठ में, वो ही हाथ, वो हाथ हमारे सिर पे रख दो, बस हम यही चाहते हैं तुमसे, यहाँ पे कह रहे हैं। तो बहुत सुंदर बात यहाँ पे मुझे लगी, चरण मी उषा संसृतेर भयात, संसृतेर भयात, ये संसृतेर भयात ये बहुत सुंदर बात है। इस दुनिया में भय बहुत अलग-अलग टाइप के भय है। कुछ टेम्पररी भय है, जैसे कि कोरोना वायरस का भय, स्वास्थ्य का भय, अरे मुझे कुछ डेंगू कोरोना कुछ हो तो नहीं जाएगा, एक भय। रिलेशनशिप्स, हमारे जो संबंध होते हैं उसका भय, आर्थिक भय, फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम, जॉब कुछ प्रॉब्लम, अलग-अलग भय है। ये भय से इतना प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये आता है जाता है, शरीर यहाँ पे छोड़ के हम चले जाते हैं। भक्तों का भय अलग है।
भक्तों को भय लगता है कहीं मुझे बार बार फिर से जन्म ना लेना पड़े। जिस तरह से शंकराचार्य कहते हैं ना, पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम। भक्त ये नहीं चाहते, यह संसारे यह संसारे खलु दस्तारे कृपया पारे पाहि मुरारे। भक्त पुनरपि जननम नहीं चाहता है। तो ये है भक्तों का भय कि फिर से मुझे यहाँ पे आना ना पड़े। भक्तों को इस शरीर के साथ जो होता है उसका डर नहीं है, क्योंकि शरीर तो टेम्पररी है, राइट। शरीर में कुछ रोग हो भी गया, आज को भगवान न करे किसी को कोई रोग हो भी गया तो भी क्या, ये तो परमानेंट नहीं है, शरीर को त्याग के दूसरा शरीर मिल जाएगा। लेकिन अगर इस संसार के चक्र में फंस गए ना, भक्ति विनोद ठाकुर का वो भजन क्या है, कीट जन्म हो जथा तुव दास, बाहिर मुख ब्रह्मा जन्मे नहीं आस। अगर आपको भूल गए ठाकुर जी तो ये सबसे बड़ी समस्या है। बहुत बार मैं अनंत अलवार की कथा बताती हूँ ना, कैसे अनंत अलवार बालाजी के लिए रोज़ फूल की माला बनाते थे। तो एक दिन बगीचे में गए फूल तोड़ने के लिए तो सांप ने काट लिया। तो उसके बाद कुछ चिकित्सा की और फिर शाम को जब भगवान के पास माला लेके पहुँचे तो ठाकुर जी अनंत अलवार की मजाक उड़ा रहे। इतना परस्पर प्रेम था, ठाकुर जी उससे बात करते थे। तो ठाकुर जी कहते, ए अनंता, मैंने सुना आज तेरे को सांप काटा है, सच है क्या? तो अनंत अलवार कहते, उसमें क्या बड़ी बात है, अगर सांप ने मुझे काट दिया और मैं मर गया तो क्या होगा, मैं वैकुंठ चला जाऊंगा, वहाँ पे विरजा नदी में स्नान करके फिर से आपके लिए फूल माला बनाऊंगा, आपके सेवा में आ जाऊंगा। अगर मुझे सांप ने नहीं काटा तो यहाँ पे आकाशगंगा में नहाऊंगा और आपके लिए जो है फूल माला बना के आ जाऊंगा, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मुझे इस भौतिक जगत के सांप से डर नहीं लगता। पर मुझे और एक सांप है जिससे बहुत डर लगता है, जो मेरे हृदय में है, जो कभी भी मुझे काट सकता है, वो है माया का सांप, वो है जो है भौतिक आकर्षणों का सांप। अगर इस माया के सांप ने मुझे काट दिया और मैं भौतिक वस्तुओं पे आकर्षित हो गया और krishna में आपकी सेवा भूल गया, तो इस सांप से मुझे बहुत डर लगता है। तो भक्तों को ये डर लगता है, भक्तों को ये डर नहीं है कि इस शरीर का क्या होगा, बस भक्तों को ये डर है कि कहीं माया के प्रलोभन में आके टेम्पररी डिस्ट्रैक्शंस, अट्रैक्शंस अगर हमें भगवान से दूर लेके चले गए और हमने अगर माया देवी के बैंक में अकाउंट खोल दिया, इस बात पे भक्तों को डर है। फिर माया देवी कहेगी, welcome welcome to my new customer, आप अपना डिपॉजिट करना शुरू करो, हम माया देवी के बैंक में अकाउंट नहीं खोलना चाहते हैं। तो ये इस बात से भक्तों को डर लगता है। भक्तों को ये डर लगता है कि अम, कोई भी परिस्थिति इस जीवन में हमें भगवान की सेवा से दूर ना करे। तो ये है संसृतेर भयात। लेकिन जो krishna के चरण कमल की शरणागति रहते हैं वो हर एक प्रकार के भय से, संसृतेर भय, इस भय से भी दूर हो जाते हैं। उन्हें विश्वास होता है कि जा कोई भी परिस्थिति क्यों ना आए मेरे जीवन में, krishna मेरी रक्षा करेंगे। krishna मेरे भौतिक शरीर की नहीं, मेरी आत्मा की, मेरे भक्ति की, मेरे भक्ति की krishna रक्षा करेंगे। और हर सिचुएशन में मुझे वे अपनी सेवा से, अपने भक्तों से, अपने नाम से, अपनी कथा से दूर नहीं करेंगे। ये भक्त का विश्वास है। तो कैसे कोई अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से, टेम्पररी अट्रैक्शन से दूर कर सकता है? अगर हम भक्तों का संग ले, साधना करें और माया से भय, भय होना ज़रूरी है। भय दो टाइप के हैं, एक तो हेल्दी भय है, एक अनहेल्दी भय है। हेल्दी भय माने अगर भय नहीं होगा माया का तो माया हमें अट्रैक्ट कर लेगी। जस्ट because हम डिवोटी हैं, हम हर चीज़ टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते। अगर आज कोई, अम, कोई माँ बाप हो, हाउस प्रोग्राम में जा रहे हैं, अगर बेटी को कहते हैं कि रात को आने में देर लगेगी, तुम ज़रा अंदर से दरवाज़ा बंद कर लेना। अगर बेटी कहे तो आप तो भक्त हैं krishna के, आपको इतना विश्वास नहीं है, अगर दरवाज़ा रात को खुला रखा तो क्या होएगा, आपको भगवान के ऊपर फेथ नहीं है। ये गलत है। आपको दरवाज़ा, आपको अपना काम तो करना है, दरवाज़ा तो बंद करना है। हाँ, krishna पे विश्वास है, लेकिन काम भी करना है, हमें हमारे कर्म भी करने हैं। तो यहाँ पे, अम, माया से सफिशिएंटली भय रखना हेल्दी है। अनहेल्दी भय कौन सा है? अननेसेसरी अगर सब समय हम भय में रहते हैं, ये नहीं मैं ये नहीं करूँगा, मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, ये होने से मैं माया में नहीं। जैसे अगर कोई भक्त बोलता है मैं कोई शॉपिंग मॉल में जाके बुक डिस्ट्रीब्यूशन नहीं करूँगा, कहीं मैं माया में पड़ गया तो कहीं मैं ये नहीं। हेल्दी भय, अनहेल्दी भय, ऐसा नहीं कि हम अपने आप को पैरालाइज कर दे कि कुछ भी नहीं करूँगा, मुझे भक्ति में डर लग रहा है कहीं मेरा डाउनफॉल ना हो जाए। At the same time healthy भय होना चाहिए, जहाँ जितना जिससे जितना एसोसिएशन करना चाहिए उतना ही करना चाहिए। ऐसा भी नहीं कि एकदम टेकन फॉर ग्रांटेड और हम सब समय कर्मी पार्टियों में चले जाए और भौतिक जगत में रहने वाले लोगों से इतना ज़्यादा संग करने लगे और फिर हमें लगे नहीं it's okay, I am going to be fine. ऐसा नहीं, भय तो रहना चाहिए कि नहीं नहीं मुझे इतना नहीं एसोसिएट करना चाहिए। मुझे एक, अम, एक <laughs> विनोद पू-, अ, पूर्ण एक कहानी याद आ रही है। एक राजा था, राजा को कोई रोग था, तो डॉक्टर ने कहा कि तुम आम मत खाना। तो राजा ने कहा ठीक है नहीं खाऊंगा। बोला आम खाएंगे तो आप मर जाएंगे। एक दिन राजा जो है शिकार करते हुए जंगल में क्लांत हो गया, माने थक गया, तो आम के झाड़ के नीचे बैठ के आराम कर रहा था। तो जब मंत्री ने देखा, मंत्री ने कहा राजा चलो चलो यहाँ से चलते हैं। बोला क्यों? ये आम का झाड़ है। राजा हंसने लगा, कहा बेवकूफ़, रा-, डॉक्टर ने कहा है आम नहीं खाना है, आम के झाड़ के नीचे बैठने से कुछ नहीं होता, तुम भी बैठो। मंत्री बैठ गया। कुछ देर के बाद में वहाँ से एक पक्का आम नीचे गिरा। राजा ने आम को पकड़ा। मंत्री ने कहा ये क्या कर रहे हैं? राजा हंसने लगा, बोले तुम बड़े बेवकूफ़ हो, आम को हाथ में पकड़ने से कुछ नहीं होता, खाने से प्रॉब्लम होता है। होता अच्छा। थोड़ी देर के बाद में राजा उसको पास में लेके आ रहे, मंत्री बोल रहे आप ये क्या कर रहे हो? राजा बोल रहे हैं मैं सिर्फ देख रहा हूँ, स्मेल देख रहा हूँ।
स्मेल देख रहा हूँ कि पका हुआ है कि कच्चा है, स्मेल देखने से कुछ नहीं होता। बोला ठीक है। थोड़ी देर के बाद में वो आम को काटने लगा। बोला ये क्या कर रहे हैं? बोला डॉक्टर ने कहा था आम खाना मना है, चखना मना नहीं है, चख सकते हैं, चखने से कुछ नहीं होता। उसके बाद में पूरा पूरा आम खा रहा है। बोला ये आप क्या कर रहे हैं? बोला डॉक्टर ने कहा था आम नहीं खाने चाहिए, एक आम खाने से कुछ नहीं होता, एक ही तो आम खा रहा हूँ। और फिर आप बाकी की स्टोरी आप समझ गए क्या हुआ होगा राजा को। कभी कभी हमारे साथ भी माया ऐसे ही करती है, हमें लगता है एक बार अगर सोलह माला मिस हो गया तो कुछ नहीं होगा, पहाड़ नहीं गिर जाएगा। एक बार अगर मैं क्रिकेट देखने चला गया तो क्या, एक बार कोई लेटेस्ट हिंदी मूवी बहुत ज़्यादा सब लोग प्रेस करे तो देख लिया बच्चों को खुश करने के लिए तो क्या हो गया। एक बार अगर मैं मंदिर में आरती मिस करी तो क्या हो गया, आज एक दिन भागवत नहीं पढ़ा तो क्या हो गया, रोज़ तो पढ़ रहा हूँ। ऐसे करते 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 क्या होता है, कभी कभी नॉन डिवोशनल, हम एंटी डिवोशनल कुछ भी नहीं करते हैं, लेकिन वो नॉन डिवोशनल धीरे धीरे एंटी डिवोशनल कार्यों में बदल जाता है। और कब हम भगवान से दूर हो गए और माया ने हमें पकड़ लिया हमें पता भी नहीं चलता। तो ये भक्तों को जो है माया से जो है डरना चाहिए। तो यहाँ पे गोपियाँ बोल रही है संसृते भया, ये जो भय है इससे कौन मुक्त कर सकता है ठाकुर जी? अगर आपके चरण कमल का हम शरणागति ले तो आप जो है हमें इस भय से बचा सकते हो। हमें krishna का हाथ, भक्तों का हाथ कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। जिस तरह से मैं हमेशा अक्सर ये एग्जाम्पल देती हूँ कि बच्चे जब ज़ू में जाते हैं ना, तो छोटे-छोटे बच्चे जब ज़ू में लायन, टाइगर, सिंह को देखते हैं, बाघ को देखते हैं, और जब बाघ चिल्लाता है तो बच्चे भी ज़ोर से चिल्लाते हैं। उन्हें डर नहीं लगता क्योंकि टीचर ने हाथ पकड़ा हुआ है, माँ ने हाथ पीछे से पकड़ा हुआ है, तो वे भी एकदम चिल्लाते हैं। तो उसी तरह से हम भी माया की ओर चिल्ला सकते हैं, लेकिन पीछे भक्त का हाथ पकड़ के रखना है, krishna का हाथ पकड़ के रखना है। भक्तों के एसोसिएशन में रहेंगे तो माया से हम लड़ सकते हैं। बिना पीछे हाथ पकड़े माया को अटैक करने जाएंगे तो माया हमें अटैक करेगी। हमें बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए। नेक्स्ट श्लोक में चले जाएंगे। व्रज जनार्तिहन् वीरयोषितं निज जनास्मया ध्वंसनास्मिता भज सखे भवात् किङ्करी स्मनो जलारुहान नाम चारुदर्शयाम। यहाँ पे गोपियाँ कह रही है व्रज जनार्थी हन, हन माने डिस्ट्रॉय, अर्थी माने दुख, व्रज जनार्थी हन वीर योषितम। हे योषितम माने हीरो, तो आप तो हीरो है, आप तो सबकी रक्षा करने आ रहे हैं, तो निज जन, आपके निज जन की रक्षा आप क्यों नहीं कर रहे हैं? योषितम माने हीरो। तो गोपियाँ कह रही है, देखो आप, आप देखोगे कभी कभी हिंदी सिनेमा में भी विलन जो है हीरोइन को छेड़ता है और फिर सडनली हीरो कहीं से तो भी जंप करके आ जाता है, एकदम कोई दीवार से, कोई झाड़ से, कहीं से भी वो कूद के आ जाता है। तो यहाँ पे गोपियाँ कह रही है कि तुम तो योषितम, तुम तो हीरो हो लेडीज़ के, तुम जो हो स्त्रियों के नायक हो। तो यहाँ पे जो स्त्रियाँ रो रही है रात को तुम्हारे लिए, तो तुम्हें तो आ जाना चाहिए, हीरो हो ना तुम, और हमारा जो अर्थी, हमारा जो ये दुख है उसे तुम्हें दूर करना चाहिए। और गोपियाँ परस्पर बात कर रही है, एक्चुअली हमारी गलती क्या है, krishna हमें छोड़ के क्यों चले गए हैं? तो गोपी कहते अरे हमने गर्व किया ना, तो गर्व। दूसरी गोपी कहती अच्छा हमने, हमने गर्व किया इसीलिए चले गए krishna. अरे फिर तो ऐसे छुपने की, ये सब करने की क्या ज़रूरत थी, हमारा गर्व ही निकालना है तो फिर तो हमारे सामने आके krishna एक बार हंस देते हैं, स्माइल दे देते, उनकी स्माइल देखने से ऐसे ही हमारा सारा गर्व चला जाएगा। क्यों? क्योंकि krishna इतने सुंदर है, इतने दिखने में अच्छे हैं, इतने गुणी है कि उनके सामने किसी का गर्व रहता ही नहीं है। आप देखिए इस भौतिक संसार में भी शायद कोई बहुत सुंदर हो सकता है, शायद कोई बहुत धनी, कोई बहुत ज्ञानी, कोई बहुत फेमस हो सकता है, लेकिन जब ठाकुर जी के सामने आते हैं तो सबके हाथ जुड़ जाते हैं, क्योंकि भगवान तो सबसे ज़्यादा सुंदर है, सबसे ज़्यादा धनी है, सबसे ज़्यादा फेमस है, सबसे ज़्यादा ज्ञानी है, सबसे ज़्यादा रिनाउंशिएट है, सबसे ज़्यादा बलवान है, तो उनके सामने तो भल भले मतलब झुक जाते हैं। तो गोपियाँ बोल रही है कि अगर हम में गर्व था तो गर्व के लिए छुपने की ज़रूरत नहीं है, गर्व के लिए हमारे सामने आओ और सिर्फ स्माइल करो। आपका स्माइल देखने से हमारा सारा गर्व चला जाता है कि हम किस चीज़ पे गर्व करें, क्या है हम में जो हम गर्व करें। इनकी सुंदरता तो देखो, इनके स्माइल से ही हम मुग्ध हो जाते हैं, तो हमारा गर्व चला जाता था। वैष्णवाचार्य कहते हैं यहाँ पे इस स्माइल के बारे में क्यों गोपियाँ बार बार कह रही है, क्योंकि इसके पहले एक लीला हुई थी गोवर्धन लीला, और गिरिराज गोवर्धन लीला में इंद्र को भी अहंकार आया था, लेकिन इंद्र का अहंकार को ख़त्म करने के लिए भगवान छुप नहीं गए थे। भगवान स्माइल करते हुए गिरिराज को पहाड़ को उठा दिया और इंद्र को लज्जा आ गई कि मैं क्या अहंकार कर रहा हूँ, ये छोटे से बालक krishna ने छोटी सी उंगली में उठा दिया पहाड़ को। तो स्माइल से इंद्र का अहंकार ख़त्म कर दिया, तो हमारा अहंकार भी स्माइल से ख़त्म करो ना, छुपने की क्या ज़रूरत है, सामने आओ, स्माइल करो, हमारा अहंकार ख़त्म हो जाएगा। निज जना स्मया ध्वंसना स्मिता, तुम्हारी स्मिता हंसी से हमारे अहंकार को ख़त्म करो, छुप क्यों रहे हो।
भज सखे भवाद किंकरी स्मनो। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, गलती हो गई, वॉट एवर हैपन हैपन। भज सखे हे सखा, किंकरी, हम हम तुम्हारे गुलाम है, दास है, किंकर है, और नहीं करेंगे कभी, गलती हो गई होगी और कभी भी जो है अहंकार नहीं करेंगे। जल रुहानुनाम चारुदर्शया, जल रुहानुनाम माने चारुदर्शय, सुंदर, आपका सुंदर रूप जो जल में खिले हुए कमल जैसा है, दया करके दिखा दो एक बार, और नहीं करेंगे गर्व, गलती हो गई, काफ़ी पनिशमेंट दे चुके हो, अब तुम वापस आ जाओ krishna, तुम वापस आ जाओ। तो ऐसा कहते हैं गोपिका कह, कहती हुई यहाँ पे ख़त्म करती है। और एक श्लोक कर लेंगे। प्रणत देहिनां पापकर्षणं त्रिनाचरानुगं श्रीनिकेतनं फणिफणार्पितं ते पदं भुजं क्रीणाकुचेषु ना कृन्दिहृच्छयम्। यहाँ पे गोपियों ने बोला krishna तुम्हारा हाथ चाहिए, तुम्हारा हाथ हमारे सिर पे रखो। यहाँ पे बोलते तुम्हारे पैर चाहिए, तुम्हारे पैर हमारे छाती पे रखो। कौन से पैर? प्रणत देहिनाम पापकर्षणम, जिस जिन पैरों का शरणागति लेने से देही नाम, यहाँ पे जिस जितने भी देह है, ये जो हमें शरीर मिलता है, जितने भी पाप किए हैं सारे पाप से हम मुक्त हो सकते हैं अगर हम इस शरीर से आपकी शरणागति ले, आपके पद कमल चरण कमल का आश्रय ले। तो हम उसी चरण कमल की बात कर रहे हैं जो जिसकी शरण लेने से सारे पापों से मुक्त हो सकता है। त्रिनचरानुगम, हम उसी चरण कमल की बात कर रहे हैं जो चरण कमल गायों को जब आप घास चराने के लिए जंगल में ले जाते हो तो आप उनके पीछे पीछे जिस चरण कमल से भागते हो ना, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अच्छा, हम उसी चरण कमल की बात कर रहे हैं श्री निकेतनम, जिसकी लक्ष्मी देवी सेवा करती है ना, उसके बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा, हम उसी चरण कमल की बात कर रहे हैं जिसने जिस चरण कमल को आपने फनी फनार्पितम, कालिया के फन के ऊपर में रखा था ना, उसी चरण कमल की बात कर रहे हैं। वो चरण कमल हमारे छाती पे आप एक बार रख दो। तो यहाँ पे इतने सारे एक्सप्लेनेशन क्यों है? क्योंकि krishna कहेंगे अच्छा हमारे भक्तों को तो मैं शरणागति देता हूँ क्योंकि वो मेरे भक्त है, गायों के पीछे तो मैं जाता हूँ क्योंकि गाय दूध देती है, हम गाय के सेवक हैं।
श्री निकेतनम लक्ष्मी तो मेरी पत्नी है, तुम लोगों को क्यों दूं मैं मेरे चरण? तो यहाँ पे गोपियाँ बोल रही है ऐसा कुछ नहीं है, आप तो अपने चरण सबको देते हैं। कालिया में क्या था गुण, फनी फनार्पितम ते पदम भुजम। कालिया तो ईर्ष्या से भरा हुआ था, व्रजवासियों को तकलीफ दे रहा था, उसमें क्या अच्छा गुण था, फिर भी आपने उनको अपने चरण दिए ना। तो आप तो सबको देते हो, ये तो आपका स्वभाव है, तो हमको क्यों वंचित रख रहे हो? हम में क्या दोष है? कालिया में तो इतने दोष थे, फिर भी आपने उसके ऊपर में अपनी कृपा दिखाई, तो वो ही चरण कमल हमारी छाती पे भी रख दो। हे कृष्ण दया करके तुम वापस आ जाओ। तो ये बहुत सुंदर बात, भक्त वत्सल भगवान, तुम तो भक्त भक्तों के तारनहार हो। प्रहलाद महाराज कहते हैं भगवान केवल भक्त वत्सल नहीं, भगवान कृपन वत्सल भी है। कृपन वत्सल माने कृपन माइजर, हम लोग सब कृपन है ना, क्योंकि हम इस शरीर भगवान ने हमें दिया है, लेकिन हम इतने कृपन हैं, हम इस शरीर से भगवान की सेवा नहीं करना चाहते, हम कृपन हैं। ये शरीर को भगवान की सेवा में उपयोग करना है। हम सोचते नहीं हमने दस रुपये हुंडी में डाल दी, थोड़ा दान दे दिया, एक घंटा जप कर लिया, नहीं, हमारे पूरा जीवन भगवान को अंकित करना है। His holiness भक्ति चारु स्वामी महाराज ने एक बार श्रील प्रभुपाद से कहा था कि हमें आप कोई इंस्ट्रक्शन दो, पर्सनल इंस्ट्रक्शन। तो भक्ति चारु स्वामी महाराज ने कहा तुमने कितने सारे जीवन माया के लिए दिए हैं, ये एक जीवन तुम कृष्ण के लिए दो, ये एक लाइफ तुम कृष्ण के लिए अंकित करो। तो आ, हम जो ये कृपन है, हमारी इंद्रियों से, हमारे शरीर से हम भगवान की सेवा ना करके हम हमारे भोग में उसको उपयोग करते हैं, लेकिन भगवान कृपन वत्सल भी है, वो हमें बचाएंगे अगर हम उनकी शरणागति लेंगे तो वे हमें धीरे धीरे हमारी इंद्रियों को उनकी सेवा में नियुक्त करेंगे। तो इस तरह से बहुत सारे अलग-अलग श्लोक गाते हुए गोपियाँ भगवान को रिझा रही है, रिझा रही है, हे कृष्ण तुम वापस आओ, हे कृष्ण हमें क्षमा करो, हे कृष्ण हम तुम्हारे सुंदर मुख को देखना चाहते हैं। यहाँ पे हमें सुनने में अच्छा लग रहा है, लेकिन हम इमेजिन कर सकते हैं गोपियाँ तो रो रही है, वे आनंद नहीं ले रही है, वे तो रो रही है। एक एक शब्द कहते हुए उनकी आंखों में से आंसू बह रहे हैं और वे रो रहे हैं भगवान के विरह में। तो इतना सब रोने के बाद क्या भगवान आते हैं फाइनली, आते हैं कि नहीं आते हैं? ये अगर आपको जानना है तो आप कंटिन्यू करिएगा पढ़ना क्लास होने के बाद आठवें श्लोक से श्रीमद् भागवतम का थर्टी फर्स्ट चैप्टर कि बाद में क्या हुआ, जब उन्नीस श्लोक खत्म हुए, Gopi Geet खत्म हुए, तब भगवान आए या भगवान नहीं आए। ये सस्पेंस को यहाँ ही रखते हुए मैं क्लास को ख़त्म करूँगी। Thank you so much for all of your patient hearing. Gopi Geet की जय, श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा।
भी भगवान को बहुत प्रेम करते थे और वे भी उनका विरह सहन नहीं कर सकते थे। और हम अनेक कथाओं में सुनते हैं कैसे मधुमंगल, स्तोक कृष्णा और अलग अलग कृष्ण के सुबल सखा वगैरह भगवान के विरह में रोते थे। स्पेशली जब वे मथुरा चले गए थे तो बहुत सारी ऐसी सुंदर सुंदर कथाएँ सुनते हैं जहाँ पे वे भगवान से रूठे हैं, भगवान के लिए रो रहे हैं, रोज़ सुबह तैयार होके जो रास्ता मथुरा से वृंदावन आता था उस रास्ते में सारे गोप बालक बैठ जाते थे और वो भी वृक्ष के ऊपर में, और वहाँ से दूर से देखते रहते थे कि रथ कब आएगा, रथ कब आएगा। तो ऐसा नहीं है कि वे विरह भगवान का नहीं फील करते थे, वे भी विरह करते थे, पर साधारण तो महिलाएँ अलंकार से कोई चीज़ कहना, बोलना, व्यक्त करने में बहुत एक्सपर्ट होती है। आप अपने डे टू डे लाइफ में भी देखिए, अगर आ, कोई चीज़ अगर एक्सप्रेस करनी हो तो लेडीज़ बहुत सुंदर तरीके से एक्सप्रेस कर पाती है, उतना पुरुष लोग एक्सप्रेस नहीं कर पाते, मतलब वो सिंपल से बोल देंगे। आप आप अपनी निज जीवन में भी देख सकते हैं, अगर कोई पिता अपने बच्चों को कहेगा हैप्पी बर्थडे तो एकदम सिंपल भाव से, लेकिन मदर्स हर चीज़ को बहुत अलंकार रूप से जो है वो प्रस्तुत कर सकती है। ये उनका, ये उनकी स्पीशीज़ है, उनका नेचर ऐसा होता है। तो ऐसा नहीं है कि गोप बालक भी विरह नहीं ये करते थे, बट ऐसा कोई विशेष करके गीत मैंने नहीं सुना है, बट अलग-अलग कथाएं मैंने बहुत सुनी है जहाँ पे वे कैसे भगवान से रूठ जाते थे, लड़ते थे, वो भी भगवान के विरह में रोते थे। जैसे एक जगह मैं सुन रही थी कैसे फाइनली जब उद्धव का रथ को वो लोग देखते हैं दूर से तो सोचते कि कृष्ण आ गया, तो सारे एक दूसरे को बोलते हैं अरे कृष्ण आ गया, कृष्ण आ गया, चलो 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 सब लोग। तो मधुमंगल जो झाड़ के ऊपर में बैठा है किसी शाखा पे बोलता है मैं नहीं आऊँगा, मैं रूठा हुआ हूँ, कृष्ण ने इतनी दिन इतने दिन लगा दिए, मैं नहीं आऊँगा, तुम लोग को जाना है तो जाओ, मैं नहीं आ रहा हूँ। तो सबने कहा क्या भला आदमी है तो इतने दिन के बाद में ठीक है तुम बैठो हम तो जा रहे हैं। तो फिर सब चले गए उस रथ के पीछे। फिर देखा मधुमंगल भी आ रहा है, तो सबने पूछा अभी तो तुम कह रहे थे कि नहीं आओगे, अब क्यों आ गए? तो मधुमंगल रोता हुआ कहता है बाद में रूठूंगा और नहीं रूठ सकता कृष्ण से, इतने दिन के बाद मैं जो कृष्ण को देखने वाला हूँ बाद में रूठूंगा, पहले एक बार कृष्ण से बात कर लूँगा। तो रोता रोता जो है वो भागते हैं उद्धव की रथ की ओर। तो ऐसी आप अलग अलग बहुत सारी लीलाएं सुनेंगे जहाँ पे गोप बालक भी कृष्ण के लिए रोते हैं, कृष्ण के लिए you know अहम पूर्वम अहम पूर्वम भागते हैं कृष्ण को टच करने के लिए, छूने के लिए, उसके संग के लिए। ऐसी लीलाएं आती है जहाँ पे रात के बीच में वे आ जाते थे, दरवाज़ा खटखटाते थे, जशोदा को बोलते थे हम कृष्ण को देखना चाहते हैं, और जशोदा बोलते थे बदमाश बच्चे जाओ घर सो जाओ, ये क्या अभी सुबह नहीं हुई, क्यों आ गए रात को। ये भी मैंने सुना है कि गोप बालक चंद्रमा को डांट लगाते थे को तुम्हें कोई काम नहीं है क्या, जल्दी से जाओ ना, सूर्य को आने दो, सो दैट हम जल्दी से जाएंगे krishna के पास में और उसके साथ में हम खेलेंगे। तो वे भी पूरी रात रात सोते नहीं थे और चंद्रमा से बातें करते थे कि तुम जल्दी जाओ, जल्दी जाओ, रात जल्दी ख़त्म हो और हम krishna के साथ। तो ऐसे तो बहुत सारी कथाएं बता सकती हूँ जहाँ पे गोप बालक अपना प्रेम व्यक्त करते हैं, बट एज सच मैंने कोई गीत नहीं सुना और शायद हो भी सकता है जो मुझे पता नहीं है। मैं रिसेंटली वृंदावन गई थी और वहाँ पे मैं वृंदावन रिसर्च इंस्टीट्यूट में गई थी। ऑलमोस्ट ऑल वहाँ पे थर्टी टू थाउजेंड ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट्स पड़ी हुई है जो हमारे वैष्णव आचार्यों ने, गोस्वामियों ने लिखी हुई उनकी अपने राइटिंग में। और तब मुझे लगा कि अरे बाप रे, हमें कुछ भी पता नहीं है, हम कुछ भी नहीं जानते। मतलब हम जो है ना अभी भी बॉटल भी खोले नहीं है, वो हनी की बॉटल होती है ना, बाहर से ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है सिर्फ बाहर से, हमने अभी तक बॉटल भी खोली नहीं है, अंदर में हम लोग कुछ भी नहीं जानते। हम जो, हमें जो मिला है बस इतना थोड़ा थोड़ा सा श्रील प्रभुपाद जी ने दया करके हमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बता दिए हैं, बट हालांकि इतना कुछ है तो आई एम श्योर होगा शायद कोई Gopi Geet जो अभी तक इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं हुआ, लेकिन उसके बारे में मैं जानती नहीं हूँ। <clears throat> ठीक है, यहीं ख़त्म करूँगी। मेरी <clears throat> आवाज़ थोड़ी सी बैठी हुई है क्योंकि <clears throat> लास्ट टू थ्री डेज से कंटिन्यूज़ बांग्लादेश के भक्तों के लिए क्लास चल रहा है और ये भी ऐसे दो दो घंटे तक चला तो मेरी आवाज़ बैठ गई है। और <clears throat> कल फिर मुझे एक हाउस प्रोग्राम है और फिर अटलांटा का क्लास है, तो <clears throat> मैं अपने <laughs> यहाँ पे विराम देना चाहूँगी। <clears throat> तो यहाँ पे मैं ख़त्म करूँगी। Thank you so much dear devotees. Hare Krishna. जय।
सब krishna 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 लगे। सब krishna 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 लगे। सब krishna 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 लगे। सब krishna krishna.